नमस्कार दोस्तों तो इस वीडियो में भारत के भूगोल से संबंधित जो विगत वर्षों में UPPSCII में प्रश्न पूछे गए हैं, उसका विश्लेषण और अवलोकन है। तो पहला प्रश्न है, संसार का सर्वाधिक जनसंख्या वाला मरुस्थल है। तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला मरुस्थल अगर पूछा जाए तो थार मरुस्थल है, विकल्प सी इसका सही आंसर है। आपको भी पता है कि थार मरुस्थल का जो विस्तार है वो भारत और पाकिस्तान दोनों में मिलता है। लेकिन अगर क्वेश्चन पूछ देता कि सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है तो सहारा मरुस्थल है, जो कि आपको अफ्रीका में मिलता है। तो विकल्प सी इसका ऐसे आंसर था। अच्छा, एक फैक्ट और है कि थार मरुस्थल के बारे में यह है कि एक किलोमीटर स्क्वायर में औसतन 83 व्यक्ति रहते हैं, यानी तिरासी लोग रहते हैं, जबकि दुनिया में जितने अन्य मरुस्थल हैं उनका जनघनत्व सात के आसपास ही है। तो इस लेकर के सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला जो मरुस्थल हुआ वो थार है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सही सुमेलित है? तो एक साइड झील है और दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो सही वाला पहले देख लेते हैं। जैसे विकल्प सी में है लिखा हुआ कोलेरू के सामने आंध्र प्रदेश, ये सही है, मतलब कोलेरू झील जो है वो आंध्र प्रदेश में है। मैप में आपको मिल जाएगा जब आप देखेंगे तो। लोनार के सामने मध्य प्रदेश लिखा हुआ है जो गलत है। क्यों? क्योंकि लोनार झील महाराष्ट्र में है। और लोनार झील से एक बात ये भी याद आ रहा होगा, अगर आपने लूसेंट पढ़ा होगा तो, कि लोनार झील का जो निर्माण है तो पृथ्वी पर क्षुद्र ग्रह गिर गया, इसके कारण लोनार झील का निर्माण हुआ है। और ये क्षुद्र ग्रह कहाँ मिलते हैं? मंगल और बृहस्पति दोनों ग्रहों के बीच बीच में क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं, जो कि ग्रहों के छोटे टुकड़े होते हैं। तो ये भी एक तरह का एक्स्ट्रा फैक्ट हो गया। अच्छा, नक्की झील कहाँ है? नक्की झील गुजरात में नहीं, राजस्थान में है, इसीलिए गलत हो गया। और फिर पुलीकट झील ये आंध्र प्रदेश में है। तो केरल और आंध्र प्रदेश के शायद सीमा में आपको ये झील मिल जाएगा पुलीकट, तो सिर्फ केरल लिखा होता है इसलिए गलत हो गया। तो अच्छा, एक चीज़ और, अब तो हालांकि तेलंगाना अलग हो गया है आंध्र प्रदेश से, लेकिन पहले हम पढ़ते थे कि हुसैन सागर झील भी है आंध्र प्रदेश में, लेकिन अब नहीं, क्योंकि अब तेलंगाना में ये हुसैन सागर झील है, ठीक है, हैदराबाद के आसपास। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी खरीफ फसल नहीं है? तो खरीफ फसल सरसों नहीं है। क्यों? क्योंकि सरसों रबी फसल है। तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, इस तरह के जो फसलों से संबंधित, जो कृषि से संबंधित जो प्रश्न है लूसेंट के शायद डेढ़ सौ के आसपास या दो सौ के आसपास क्वेश्चन है, तो ये अपलोडेड है, उसको आप जरूर देख लीजिएगा, कहीं प्लेलिस्ट बना हुआ होगा, आप प्लेलिस्ट में देखेंगे तो। खैर, यहाँ पे देखते हैं कि इससे संबंधित और क्या फैक्ट्स है। देखिए, मूंगफली, कपास और मक्का जो है ये खरीफ फसल है, जबकि सरसों रबी फसल है, इसीलिए इसका आंसर हो गया। क्वेश्चन में पूछा था कि खरीफ फसल नहीं है कौन। अच्छा, एक बात और, जो फसल जून जुलाई में बोया जाता है और सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है उसको बोलते हैं खरीफ फसल। और जो फसल ये दिसंबर अक्टूबर दिसंबर अक्टूबर से दिसंबर तक बोया जाए और फिर मार्च अप्रैल में काटा जाए सामान्य रूप से, तो उसको हम कहेंगे रबी फसल, ठीक है। ये तो महत्वपूर्ण फैक्ट नहीं था, लेकिन अभी जो बोल रहा हूँ वो महत्वपूर्ण फैक्ट है। अगर क्वेश्चन ये पूछ लिया जाए कि एमएसपी जो निर्धारित होता है तो उस एमएसपी में जितने फसलों पर एमएसपी दिए जाते हैं उसमें से रबी फसलों की संख्या कितनी है, तो ध्यान रखना है छः रबी फसल पर एमएसपी जारी की जाती है केंद्र सरकार के द्वारा।
और टोटल जो एमएसपी जारी होता है वो तो आपको भी पता होगा कि बाईस फसलों पर एमएसपी जारी होता है, लेकिन उस बाईस में से छः फसल ऐसे हैं जो रबी के फसल हैं। अच्छा, नेक्स्ट इसमें वही लिखा हुआ है जो मैंने पहले ही बता दिया है। भारत ने, भारत के निम्न राज्यों में से किसमें तंबाकू की कृषि के अंतर्गत बृहत्तम क्षेत्र है? तो तंबाकू के क्षेत्र के अंतर्गत उस समय के डेटा के हिसाब से आंध्र प्रदेश का ये है। आंध्र प्रदेश में तंबाकू कृषि के लिए सबसे ज़्यादा क्षेत्र है, ठीक है। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। मुझे पता नहीं कि इस वीडियो को आप कब कब देखेंगे, तो जब भी देखें तो इसको अपडेट कर लीजिएगा गूगल से। अच्छा, अगर मूंगफली के बारे में पूछ लेता, मूंगफली का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है, तो गुजरात है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, इन पश्च-, पश्चिमी वाहिनी नदियों में से कौन दो पर्वत श्रेणियों के बीच बहती है? तो ये सारे पश्चिमी वाहिनी नदियां हैं, मतलब सारे पश्चिमी, पश्चिम भारत में बह करके अरब सागर में गिर जाती है। शरावती, माही, साबरमती और नर्मदा। तो इसमें से ऐसे नदियों की पहचान करना है जो दो पर्वत श्रेणियों के बीच में बहती है, तो वो है नर्मदा। कैसे? क्योंकि नर्मदा नदी जो बहती है वो दरअसल पहला तो फैक्ट है कि भ्रंश घाटी में बहती है, और दूसरा फैक्ट ये है कि विंध्यन पर्वत और सतपुड़ा रेंज ये दोनों के बीच में बहती है। सतपुड़ा के घने जंगलों में आपको कविता याद आ रही होगी। तो विंध्यन ऊपर में नॉर्थ में मिलेगा नर्मदा के, और साउथ में आपको नर्मदा के साउथ में सतपुड़ा रेंज मिलेगा। तो इसी के बीच में भ्रंश घाटी में नर्मदा नदी बहती है। इससे रिलेटेड कुछ और फैक्ट है जो मैंने नोट कर रखे हैं। जैसे कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि किस नदी पर कौन से शहर बसते हैं, ठीक है। तो आप जब मैप में देखेंगे तो आपको जबलपुर, मांडला, होशंगाबाद और डिंडोरी शहर, ये चारों शहर आपको मिल जाएगा कहाँ? नर्मदा नदी के तट पर मिलेगा, ठीक है। अच्छा, होशंगाबाद से एक फैक्ट याद आया, ये मध्य प्रदेश के सीएम जो हैं शिवराज सिंह चौहान, उन्होंने घोषणा किया है कि होशंगाबाद का नाम अब होशंगाबाद नहीं रहेगा, होशंगाबाद दरअसल इसको प्रोनाउंस करते हैं, इसका नाम नर्मदापुरम कर दिया जाएगा। तो ये नर्मदा नदी के तट पर भी बसता है, ठीक है। अच्छा, दूसरा फैक्ट ये हो गया कि अमरकंटक, जो मैकाल रेंज में अमरकंटक पर्वत है, चोटी, अमरकंटक चोटी, उससे निकलती है नर्मदा नदी, ठीक है। और दस सौ संतावन मीटर इसकी ऊंचाई है, ये फैक्ट है शुद्ध रूप से। और पश्चिमी वाहिनी है तो आप जान ही गए। अच्छा, एक और खास बात है जिससे क्वेश्चन बन सकता है नर्मदा से संबंधित, ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है नर्मदा नदी। जबकि आप गंगा को देखेंगे तो डेल्टा का निर्माण करती है, कृष्णा कावेरी को देखेंगे डेल्टा का निर्माण करती है, तो फिर क्या करती है? एस्चुरी बनाती है। कौन? नर्मदा नदी, ठीक है। और लास्ट फैक्ट जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि धुआंधार जलप्रपात नर्मदा नदी पर है। धुआंधार जलप्रपात को ही कपिल धारा जलप्रपात भी कहते हैं। तो इन सब फैक्ट से क्वेश्चन बन सकते हैं। मैं एक बार जल्दी जल्दी फिर से बोल देता हूँ। नर्मदा नदी पर जबलपुर, डिंडेरी शहर, होशंगाबाद, मंडला, ये सारे शहर मिल जाएंगे आपको। होशंगाबाद का नाम नया बदल करके नर्मदापुरम कर दिया गया है। और ये नर्मदा जो है नदी वो पश्चिमी वाहिनी नदियां हैं, दो पर्वतों की श्रेणी के बीच में भ्रंश घाटी में बहती है। नर्मदा के ऊपर में विंध्यन पर्वत है और दक्षिण में सतपुड़ा रेंज है, ठीक है। और ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, एस्चुरी बनाती है। और नर्मदा नदी पर ही धुआंधार या फिर कपिल धारा जलप्रपात है। अब आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए, इसमें जो सही सुमेलित है उसे देख लेते हैं। जैसे नांगल बांध आपको सतलज नदी पर मिलेगा, सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर मिलेगा और हीराकुंड बांध ये महानदी पर मिलेगा। जबकि नागार्जुन सागर बांध जो है ये गोदावरी पर नहीं बल्कि ये कृष्णा नदी पर मिलेगा। तो मैप में जब आप देखेंगे कृष्णा नदी तो आपको नागार्जुन सागर बांध मिल जाएगा। अच्छा, तो विकल्प सी इसका आंसर हो गया। अब थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं ये सतलज के बारे में, सतलज नदी के बारे में। तो सतलज नदी जो है वो आपको पता ही है, सतलज नदी पर सरहिंद सरहिंद नहर मिलेगा आपको, फिर लुहनी जल विद्युत परियोजना भी मिलेगा, लुहरी जल विद्युत परियोजना। और तीसरा फैक्ट है, ये एकमात्र ऐसी पूर्ववर्ती नदी है जो हिमालय को तीन भागों में काटती है। तो ये भी इससे क्वेश्चन बने गए, जो भी मैंने पॉइंट इकट्ठा किया इस तरह पर क्वेश्चन बना हुआ है इस तर्ज पर, तो मैंने उस क्वेश्चन के पॉइंट को इकट्ठा कर लिया है कि सतलज नदी पर सरहिंद नहर है, लुहरी जल विद्युत परियोजना है, एकमात्र ऐसी सतलज नदी है जो और पूर्ववर्ती पूर्ववर्ती नदी है, मतलब पूर्व की ओर बहती है, पूर्व की ओर से चलती है, जो हिमालय को तीन भागों में काटती है। और फिर बिस्ता दोआब आपको मिल जाएगा सतलज और ब्यास नदी के बीच में। तो इस पर भी क्वेश्चन क्वेश्चन कई बार पूछ लेता है कि बिस्ता दोआब किन नदियों के बीच में है, तो सतलज और ब्यास नदियों के बीच में है। और आपको पता ही है कि इसका स्रोत जो है राकसताल मानसरोवर के पास से, राकसताल से निकलती है ये सतलज नदी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा यही है, रिपीट हो जाएगा एक बार से। नांगल बांध सतलज नदी पर है, सरदार सरोवर बांध परियोजना ये आपको नर्मदा नदी पर मिलेगा, नागार्जुन सागर कृष्णा नदी पर और हीराकुंड बांध महानदी पर मिलेगा। बाकी कृष्णा नदी के बारे में एक चीज़ और है कि कृष्णा की एक सहायक नदी है मूसी, और मूसी नदी किनारे ही हैदराबाद शहर बसा हुआ, तो ये भी कई बार पूछा गया है क्वेश्चन में। और ये कृष्णा नदी पर आपको शहर सांगली और कराड़ जैसे नाम के शहर मिल जाएंगे। नेक्स्ट मैपिंग कर लीजिएगा, समय है तो आपको लगता है कि समय है मैं कर सकता हूँ, ये कर सकती हूँ, तो ज़रूर कर लीजिएगा। भारत ने निम्न राज्यों में से किसमें सागौन वन का वन पाया जाता है? तो कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ सागौन वन पाया जाता है? तो मध्य प्रदेश। कहते हैं कि 50 परसेंट हिस्सा भारत का जो है सागौन वन का वो अकेले मध्य प्रदेश में पाया जाता है। तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, अपने प्रदूषकों के कारण निम्न में से कौन सी नदी जैविक मरुस्थल कहलाती है? तो दामोदर नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है, ठीक है। इसको पहले बंगाल का अभिशाप भी कहते थे या बंगाल का शोक नदी। जैसे बिहार की शोक नदी कोसी नदी को कहते हैं ना, उसी तरीके से बंगाल का शोक नदी या बंगाल का अभिशाप दामोदर नदी को कहते थे। स्रोत क्या है दामोदर नदी का? तो छोटा नागपुर झारखंड से निकलती है और हुगली नदी में जाकर के मिल जाती है और मिलने के बाद ये फिर बे ऑफ बंगाल में विसर्जित हो जाती है। आगे देखते हैं। अच्छा एक फैक्ट और है, ये जैविक मरुस्थल पता है पूरा दामोदर नदी नहीं कहलाता है, लेकिन गिरिडीह से लेकर के दुर्, दुर्गापुर के बीच में जो 300 किलोमीटर जो लंबाई है उसके बीच में ये जैविक मरुस्थल कहलाता है, क्योंकि प्रदूषण इतना है कि जीव जंतु वहाँ रह ही नहीं पाते, इसलिए जैविक मरुस्थल कहते हैं। नेक्स्ट, भारत में अधिकांश प्राकृतिक गैस का उत्पादन निम्न में से कहाँ से किया जाता है? तो बम्बई हाई से किया जाता है, विकल्प सी इसका सही आंसर है। अच्छा, वीडियो अगर लंबा हो तो आप बढ़ा लीजिएगा, लेकिन उतना ही बढ़ाइएगा जितना में आपका दिमाग समझ में आ जाए, सबका अपना अपना कैपेसिटी होगा, तो बढ़ा लीजिएगा जरूर अगर ज़्यादा लंबा हो तो। सूची वन और सूची दो, खनन क्षेत्र और खनिज। तो गुरु महिसानी ये लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, तलचर कोयला खनन के लिए प्रसिद्ध है, जादूगुड़ा ये सीसा के लिए प्रसिद्ध है और जावर यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो इस लिहाज से विकल्प ए इसका सही आंसर है। एक बार फिर से बोल देता हूं तो रिपीट हो जाएगा, खनिज क्षेत्र और खनिज। तो गुरु महिसानी लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, तलचर कोयला के लिए प्रसिद्ध है, जादूगुड़ा यूरेनियम के लिए प्रसिद्ध है और जावर सीसा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में कौन सा एक खुला सागरीय बंदरगाह है? तो चेन्नई जो है वो खुला सागरीय बंदरगाह है, जबकि अन्य नहीं है तो इसको पढ़ ही नहीं रहे हैं वैसे। लेकिन ये चीज़ जान लेना चाहिए कि खुला सागरीय बंदरगाह क्या होता है। तो खुला सागरीय बंदरगाह उसे कहते हैं जहां जलीय पोत तट से दूर खुले सागर में ही लंगर डालते हैं, उसे ही हम कहेंगे, मतलब तट से दूर खड़ा हो जाता है वो एक तरीके से, तो उसको हम कहेंगे खुला सागर बंदरगाह। तो चेन्नई उसी में से एक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? तो आपको भी ये तो आंसर पता ही होगा कि अनाईमुडी जो है, अनाईमुडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन अगर पूछ दे कि अनाईमुडी जो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है वो किस पर्वत पर है, तो अन्नामलाई हिल पर है। ठीक है, और उसके ऊपर जब आप देखेंगे, अन्नामलाई हिल जब देखेंगे मैप में, तो उसके नॉर्थ में आपको पालघाट मिलेगा। तो कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि पालघाट किन दो पर्वतों के बीच में है, तो नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत के बीच में पालघाट आपको मिलता है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इसकी ऊंचाई कितनी है वैसे अनाईमुडी की? तो छब्बीस सौ पंचानवे इसकी ऊंचाई है, मतलब सत्ताईस सौ में पाँच मीटर कम है। ठीक है, ऐसे करके भी याद रख सकते हैं, two thousand six hundred ninety five metre height है अनाईमुडी की, जो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और अन्नामलाई हिल पर है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत में मैग्नीज का सर्वाधिक उत्पादन करता है? तो मध्य प्रदेश मैग्नीज का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है, तो विकल्प बीस का सही आंसर हो गया। अच्छा, अभी हमने कुछ पढ़ा था सागवान वनों के बारे में, तो देश का सागवान वन जो है पचास परसेंट अकेले मध्य प्रदेश में है और मैग्नीज का भी सबसे बड़ा उत्पादक यही है। एक फैक्ट और याद आ रहा है, सोयाबीन का भी सबसे सोयाबीन सोयाबीन का भी सबसे बड़ा उत्पादक मध्य प्रदेश ही है और सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो ये सब सारी चीज़ें कोरिलेट कर रही दिमाग में, मैंने बोल दिया। तो यही बात लिखा कि भारत में मैग्नीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश है। ठीक है, वीडियो कैसा लगा सुझाव जरूर दीजिए, आपके सुझाव का हमेशा इंतजार रहता है। और सुनिए, अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिए। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो हम विगत वर्षों में भारत के भूगोल से संबंधित जो प्रश्न आए हुए हैं यूपीपीसीएस में, उसका विश्लेषण और अवलोकन कर रहे थे। 2012 का प्रश्न हमने देख लिया है, इस वीडियो में 2013 के प्रश्नों को देखते हैं। तो पहला प्रश्न है, एक सूची एक को दो से मिलाना है, एक साइड जैवमंडल भंडार यानी कि बायोस्फीयर रिजर्व और दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व आपको मेघालय में मिलेगा, मानस बायोस्फीयर रिजर्व असम में मिलेगा, दिहांग दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा और अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व ये केरला में मिलेगा आपको। अच्छा, अगर आपने पर्यावरण वाले प्रीवियस ईयर्स के सारे वीडियो देखे हैं तो आपको एक चीज़ याद आ रहा होगा कि जैवमंडल भंडार या आगार या बायोस्फीयर रिजर्व जैसे शब्दों का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो एडवर्ड सुएस ने किया था। तो ये भी एक फैक्ट है जो मैंने कोरिलेट किया, इसमें भी वही दिया हुआ है, बस मैं पढ़ देता हूँ एक बार फिर से रिवीजन हो जाएगा। नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व मेघालय में, मानस बायोस्फीयर रिजर्व असम में, दिहांग दिबांग बायोस्फीयर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में और अगस्त्य मलाई बायोस्फीयर रिजर्व केरल में मिलेगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित देशांतरों में कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाता है? तो 82 डिग्री 30 मिनट जो है पूर्वी, ये भारत का प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाता है, जिसके हिसाब से भारत में समय निर्धारित की जाती है। ठीक है, अच्छा आपको वैसे तो आपको पता ही होगा फैक्ट, आपको ये पता ही है कि ये जो लिखा हुआ है ना 82, ये डिग्री है दरअसल, और जो एक है यहाँ पे जूम करके दिखाता हूँ, ये वाला, इसको मिनट पढ़ते हैं, मिनट, और अगर ये दो रहेगा ऐसे तो इसको सेकंड पढ़ते हैं। अरे क्या बता रहा हूँ आपको तो पता ही होगा ये सब चीज़ें, बस मैं दो फैक्ट बता देता हूँ सिर्फ। जो देशांतर है भारत का प्रमाणिक देशांतर यानी मध्याह्न रेखा, तो 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी है और ये उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से होकर के गुजरती है, इसलिए जानना ज़्यादा ही महत्वपूर्ण हो जाता है। दूसरा फैक्ट ये है कि ये जो पूर्वी देशांतर है 82 डिग्री 30 मिनट का, ये अंतर्राष्ट्रीय मानक समय से साढ़े पाँच घंटा आगे है, आगे अंडरलाइन, ये पीछे नहीं बोल रहा हूँ मैं, आगे बोल रहा हूँ। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? तो जो सुमेलित है उसे देख लेते हैं। लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, रोहतांग दर्रा पालघाट, ये रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है और पालघाट केरल में आपको मिलेगा। पिछले वीडियो में जब हम एक क्वेश्चन डिस्कस कर रहे थे उसमें हमने पालघाट देखा था। क्या देखा था कि दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है और ये अनाईमुडी कहाँ है? अन्नामलाई हिल पर है और उसी हिल के उत्तर में आपको पालघाट मिलता है। मतलब कि और दूसरे तरीके से मैं बोलूँ तो नीलगिरी और अन्नामलाई इन दोनों के बीच में जो है वो पालघाट मिल जाएगा आपको। और पालघाट के दक्षिण में अन्नामलाई पर्वत, उसी पर दक्षिण भारत के सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी जो कि छब्बीस सौ पंचानवे मीटर ऊंचाई पर है, यानी सत्ताईस सौ में पाँच कम। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्राकृतिक बंदरगाह हैं? तो प्राकृतिक बंदरगाह इसमें से कोच्चि भी है और विशाखापत्तनम भी है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। जबकि चेन्नई और तूतीकोरिन को क्या है, ये कृत्रिम बंदरगाह है। अच्छा, चेन्नई से याद आया, पिछले वीडियो में था एक खुला बंदरगाह कौन सा है, तो खुला बंदरगाह इसमें चेन्नई था, क्योंकि वो तट से दूर उसके जो आते हैं उस तट पर हवाई ये जहाज वगैरह पानी वाले, तो वो तट से दूर ही लंगर स्थापित करते हैं, तो इसलिए उसको खुला बंदरगाह कहते हैं चेन्नई को। और चेन्नई कृत्रिम भी है, तूतीकोरिन भी कृत्रिम है। जबकि पूछ रहा था प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है, तो प्राकृतिक बंदरगाह कोच्चि और विशाखापत्तनम है। विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? तो ये सतलज नदी जो है, उस सतलज नदी का उद्गम भारत में नहीं है। क्यों? तो फिर कहाँ है ये? सतलज नदी का उद्गम राक्षस ताल में, ये राक्षस ताल लेक जो है तिब्बत चीन में, वहाँ से निकलता है ये। सतलज नदी के बारे में और भी हमने कई फैक्ट पढ़े थे, अगर आपको याद आ रहा हो। चलिए मैं ही दोहरा देता हूँ सारे फैक्ट को जल्दी जल्दी, थोड़ा सा पीछे जाना होगा क्योंकि क्या पता यहीं से कुछ आ जाए तो बात बन जाएगी। देखिए, हमने पढ़ा था सबसे पहला सतलज के बारे में कि सरहिंद नहर इस पे है। दूसरा पढ़ा था कि लुहरी जल विद्युत परियोजना सतलज नदी पर है। तीसरा पढ़ा था कि सतलज नदी एकमात्र पूर्ववर्ती नदी है जो हिमालय को तीन भागों में काटती है। और हमने ये भी पढ़ा था कि कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है कि बिस्ता दोआब कहाँ है, तो सतलज नदी और ब्यास नदी के बीच में बिस्ता दोआब है। और राकस ताल से ये निकलता है, राकस ताल झील से, जो मानसरोवर के आसपास है और तिब्बत में है। तिब्बत यानी कि चीन का पार्ट अभी फिलहाल है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट को हमने यहाँ पर रिवीजन कर दिया, जो क्या पता आ जाए तो थोड़ा एक तरीके से आसानी हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इससे तो आपको पता चल ही गया होगा कि कैसे पिछले वर्ष से इस वर्ष में क्वेश्चन टैली कर रहा है। अब नेक्स्ट देख ले रहे हैं। सूची एक और सूची दो उद्योग और स्थान है। तो कागज उद्योग टीटागढ़ में है और सीमेंट उद्योग के लिए लखेरी प्रसिद्ध है, लौह इस्पात उद्योग के लिए भिलाई प्रसिद्ध है और खनिज तेल शोधनशाला के लिए अंबाला मुकुल प्रसिद्ध है। तो इस तरीके से विकल्प बी इसका सही आंसर है। मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूँ। उद्योग और स्थान, टीटा टीटागढ़ में कागज उद्योग, लखेरी में सीमेंट उद्योग, भिलाई में लोहा और इस्पात उद्योग, अंबाला मुकुल में खनिज तेल शोधनशाला। नेक्स्ट कथन है, काली मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त होती है, बिल्कुल सही बात है। कारण उसके पीछे क्या है, उनमें जैव तत्व प्रचुर मात्रा में होते हैं, बिल्कुल गलत, उसमें जैव तत्व होते ही नहीं काली मिट्टी में, तो इसलिए करके आर गलत हो गया, ए सही, विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया, ए सही है, आर गलत है। और अच्छा, काली मिट्टी के बारे में दो तीन फैक्ट है, उसको मैं बोल देता हूँ जल्दी जल्दी। जैसे तीव्र जल धारण कर क्षम इसमें होती है, जल धारण को जल्दी जल्दी करने की क्षमता होती है इसमें काली मिट्टी में। दूसरा फैक्ट ये है कि स्वतः जुताई वाली मिट्टी इसको कहते हैं, खुद से जुताई वाली मिट्टी काली मिट्टी को ही कहा जाता है। कपास एवं अरहर जैसी फसलों के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। और सबसे लास्ट फैक्ट ये है कि रंग इसका गहरा काला से लेकर के हल्का काला तक होता है, ये चेस्टनट की तरह होता है काली मिट्टी। एक फैक्ट और है, पता है काली मिट्टी में लोहा, चूना, calcium, potash, aluminium, magnesium, carbonate, carbonate की तो प्रचुरता होती है, लेकिन क्वेश्चन पता है कहाँ से बनेगा, क्या नहीं पाई जाती है, किसकी कमी होती है काली मिट्टी में? तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैव पदार्थों की कमी होती है। फिर से बोलता हूँ, नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैव पदार्थों की काली मिट्टी में कमी होती है और इसी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? तो रामसर का दर्जा तो चारों को प्राप्त है भाई, चिल्का लेक, केवलादेव, बुलर झील, लोकटक, ये सबको प्राप्त है। अच्छा, आर्द्र भूमि से याद आया, विश्व आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? दो फरवरी को। और एक करंट से मैं अपडेट कर दे रहा हूँ, अगर आप इस साल नहीं दूसरे साल वीडियो देख रहे हैं तो उसमें आप देख लीजिएगा इसको। लेकिन इस साल का जो करंट अपडेट है कि रामसर स्थलों की संख्या भारत में बयालीस है, और क्या पता पूछ ही ले कि बयालीसवां रामसर स्थल कौन सा है, तो त्योसोकर लद्दाख में एक झील है त्योसोकर, वो ही बयालीसवां यानी फोर्टी सेकेंड रामसर स्थल है। ठीक है, आगे सूची एक को दो से मिलाना है। उकाई गुजरात में है, पत्रातू झारखंड में, पेंच मध्य प्रदेश में और डाभोल ये महाराष्ट्र में आपको मिलेगा। ये दरअसल तापीय परियोजनाओं ताप, तापीय परियोजनाओं का नाम था और उससे संबंधित राज्य थे। तो फिर से पढ़ देता हूँ, उकाई तापीय परियोजना गुजरात में, पतरातू तापीय परियोजना झारखंड में, पेंच तापीय परियोजना मध्य प्रदेश में, डाभोल तापीय परियोजना ये महाराष्ट्र में मिलेगा। अब नेक्स्ट है, फिर से सूची एक को दो से मिलाना है, उद्योग और केंद्र। तो एल्युमिनियम उद्योग जेके नगर में, तांबा उद्योग मलाजखंड में और जस्ता उद्योग टुंडू में और जूट उद्योग भाटपाड़ा में। देखिए इस तरह के प्रश्नों में ना सब जानने की कोशिश करने से अच्छा है कि एक दो जानने की कोशिश कीजिए, क्योंकि एक दो भी जानेंगे तो एलिमिनेट कर लेंगे किसी न किसी तरह से। उद्योग वही है, फिर से पढ़ देता हूँ, क्या पता ये रिपीट हो जाए। तो एल्युमिनियम उद्योग के लिए जेके नगर जाना जाता है, तांबा उद्योग के लिए मलाजखंड जाना जाता है और जस्ता उद्योग के लिए टुंडू और जूट उद्योग के लिए भाटपाड़ा। तो 2013 वाला समाप्त हो गया। वीडियो से संबंधित सुझाव जरूर दीजिए। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो हम भूगोल, भारत के भूगोल से संबंधित जो प्रश्न विगत वर्षों में आए हुए उसे देख रहे थे। तो इस कड़ी में 2014 वाला ये प्रश्न है, देखते हैं। सूची एक को दो से मिलान करना है। एक साइड जनजाति है और दूसरे साइड क्षेत्र है। तो बिरहोर जनजाति झारखंड में मिलेगा, भूटिया जनजाति सिक्किम में मिलेगा, टोडा जनजाति आपको तमिलनाडु में मिलेगा और सेंटलीज जनजाति जो है ये आपको अंडमान निकोबार द्वीप समूह में मिलने वाला है। ठीक है, अच्छा, तो विकल्प ए तो इसका सही आंसर हो गया, लेकिन कुछ फैक्ट को देख लेते हैं और पिछले वीडियो से कुछ कोरिलेशन भी बन रहा है। देखिए, हमने पढ़ा कि बिरहोर जनजाति झारखंड में है, भूटिया जनजाति सिक्किम में मिलेगा और टोडा जनजाति ये तमिलनाडु में मिलेगा, सेंटलीज जनजाति अंडमान निकोबार द्वीप समूह मिलेगा। ये तो एक तरीके से शॉर्ट रिवीजन हो गया। अब बात यह है कि टोडा जनजाति के बारे में कुछ फैक्ट है। आपको याद है कि पहले दूसरे दोनों वीडियो में हमने पढ़ा है किस चीज़ के बारे में, अन्ना अन्नामलाई पर्वत यानी कि अन्नामुडी चोटी के बारे में। अन्नामुडी चोटी दरअसल दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और जिसकी हाइट जो है दो हज़ार छः सौ पंचानवे मीटर है। अंग्रेजी में बोलूँ तो 2695 मीटर इसकी ऊंचाई है, यानी कि 2700 में 2700 में 5 कम। तो ये तो हमने पढ़ रखा है।
टोडा जनजाति से कैसे संबंधित है? अनाईमुडी जो चोटी है ये अन्नामलाई पर्वत पर है और अन्नामलाई पर्वत और नीलगिरी पर्वत के बीच में पालघाट गैप आपको मिलता है। ये बात आपने मैं भी मैप में देखा होगा, दो तीन बार से मैं बोल भी रहा हूँ। तो इसी पालघाट गैप के पास या नीलगिरी या अन्नामलाई के पास आपको ये टोडा जनजाति मिल जाएगी। और दरअसल नीलगिरी, ऐसे इसको जाना जाता है कि नीलगिरी में मूल रूप से पाई जाती है टोडा जनजाति। तो नीलगिरी की मूल जनजाति टोडा जनजाति है, ठीक है। इनका जो अपना व्यवसाय है वो पशुपालन है, भैंस को पालते हैं ये, ठीक है। ये तो हो गया। अच्छा, नीलगिरी की जब बात कर ही रहे हैं तो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है, कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्या? चलिए मैं ही बता देता हूँ, डोडा बेटा है, जिसकी ऊंचा, जिसकी हाइट है छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। तो थोड़ा सा कम रह गया, नहीं तो दक्षिण भारत की यही सबसे ऊंची चोटी होती है डोडा बेटा ही। लेकिन अन्नामुडई जो अन्नामुडी जो चोटी है ये अन्नामुडी छब्बीस सौ पंचानवे है, ठीक है, सत्ताईस सौ में मात्र पाँच कम, यही अभी है। आगे देखते हैं, ये कथन है और कारण है। तो कथन में लिखा हुआ है कि भारत के पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, बिल्कुल सही बात है। और हमने पहले वीडियो में देखा था कि नर्मदा दरअसल पश्चिमी घाट की नदियाँ हैं जो कि दो भ्रंश घाटियों, मतलब दो पर्वतों से के बीच में बहती है, विंध्यन और सतपुड़ा रेंज के बीच में, और भ्रंश घाटी में बहती है, जो कि डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। किस चीज़ का निर्माण करती है? एस्चुरी का निर्माण करती है। तो ये बात कथन तो सही हो गया कि भारत की पश्चिमी घाट की, भारत के पश्चिमी घाट की नदियाँ डेल्टा का निर्माण नहीं करती है। कारण, वे छोटे प्रवाह क्षेत्रों में अपेक्षाकृत कठोर चट्टानों पर प्रभावित, प्रवाहित होती है। तो ये भी बात सही है कि छोटे प्रवाह भी होते हैं और अपेक्षाकृत कठोर चट्टानों पर प्रवाहित होती है। तो दोनों कथन सही है, एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहा है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, रेड क्लिफ लाइन सीमा निर्धारित करती है। तो रेड क्लिफ लाइन सीमा जो है ये भारत और पाकिस्तान के बीच की है, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, ऊपर में लिखा होता है उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच, तो अड़तीसवीं, ये क्या बोलते हैं, अड़तीसवीं समानांतर रेखा जो है ये उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच की सीमा रेखा है, ठीक है। अड़तीसवीं मतलब थर्टी एट्थ, यानी कि थर्टी एट सीमान समानांतर रेखा जो है ये दक्षिण कोरिया और उत्तर कोरिया के बीच की सीमा रेखा है। संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच की सीमा रेखा कौन सा है? उनचासवीं, यानी पचास में से एक कम, फोर्टी नाइन्थ समानांतर रेखा, ठीक है। उसके बाद भारत एवं चीन के बीच कौन सा सीमा रेखा है? तो मैकमोहन, आपको तो पता ही होगा, मैकमोहन लाइन। नेक्स्ट, गन्ना उत्पादन 2013 में राज्यों का सही अवरोही क्रम है। तो गन्ना उत्पादन ये तो 2013 का है, लेकिन अभी भी गन्ना उत्पादन में उत्तर प्रदेश ही शीर्ष राज्य में है और महाराष्ट्र दूसरे राज्य पर है और कर्नाटका तीसरे राज्य पर है। ये डेटा तीन तक तो डेटा मुझे याद है, तो ये भी अभी भी वही है, सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर कर्नाटक। तो विकल्प बीस का उस हिसाब से आंसर है। अच्छा, नेक्स्ट देखते हैं, दक्षिण भारत की नदियां प्रमुख रूप से निम्न में से कौन सा अपवाह तंत्र रखती है? तो वृक्षनुमा अपवाह तंत्र रखती है दक्षिण भारत की नदियां, तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, दक्षिण भारत की नदियां से याद आया, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कई बार बताया हूँ, अगर आपको याद आ रहा है तो ठीक है, नहीं याद आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा, आपको याद रहेगा। भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य है, तो भारत का सबसे बड़ा संघ राज्य, वैसे तो यहाँ पर दिल्ली लिखा हुआ है, लेकिन ये डेटा थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बनने के बाद, तो इसको रिस्क मत लीजिएगा भाई, चेक कर लीजिएगा अपने स्तर पे। शायद मैंने चेक नहीं किया, यहाँ वाट लगा करके लगता है छोड़ दिया हूँ, तो अपने स्तर पे चेक कर लीजिएगा। वीडियो कैसा है, क्या सुधार की संभावना है, ज़रूर बताइएगा। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो भूगोल, भारत के भूगोल संबंधित जितने भी प्रश्न आए हुए हैं यूपीपीसीएस में, उसको हम देख रहे थे। 2012 से 2014 तक के सारे प्रश्नों को हमने देख लिया है। इस वीडियो में 2015 और 2015 में ही री एग्जाम हुए थे, तो उन सारे प्रश्नों को हम देखेंगे। सबसे पहला जो प्रश्न है, भारत के किस राज्य में गन्ने की खेती के अंतर्गत सबसे अधिक भूमि है? तो उत्तर प्रदेश राज्य ऐसा राज्य है जहां गन्ने की खेती के लिए सबसे ज़्यादा भूमि आवंटित की हुई है, तो विकल्प बी इसका ऐसा सही आंसर हो जाएगा। और अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लेता कि दूसरा वैसा कौन सा राज्य है जहां गन्ने की खेती के लिए भूमि आवंटित है, तो महाराष्ट्र है। पहले नंबर पे उत्तर प्रदेश, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र। अच्छा, एक दो फैक्ट और भी है कि विश्व में सबसे ज़्यादा गन्ना उत्पादन कहाँ होता है? तो ब्राज़ील में होता है, ये ध्यान रखना है। और गन्ने की खेती के लिए पानी की अधिक मात्रा चाहिए होती है, तो ये दो फैक्ट भी एक्स्ट्रा हो गया। नेक्स्ट, निम्नलिखित नदियों में से किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है? तो दक्षिण की गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, कावेरी नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? तो कावेरी नदी का उद्गम स्थान है ब्रह्मगिरी, पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का ब्रह्मगिरी नामक स्थान से निकलती है। नेक्स्ट, भारत के निम्नलिखित तटों में से कौन कृष्णा डेल्टा एवं कैप कमोरिन के मध्य स्थित है? तो कोरोमंडल तट ये जो है ये कृष्णा डेल्टा और कैप कमोरिन के मध्य स्थित है। अगर आप मैप देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। और कोरोमंडल तट के ऊपर आपको पूर्वी साइड में ही उत्तरी सरकार तट मिलेगा, जबकि जो मालाबार तट है और कोंकण तट है ये पश्चिमी भारत के तटों के पास आपको मिलेगा। देखिए यहाँ पर व्याख्या में लिखा हुआ है कि भारत का पश्चिमी तटीय मैदान संकीर्ण है, इसके उत्तरी भाग को कोंकण तट और दक्षिणी भाग को मालाबार तट कहते हैं, जबकि पूर्वी तटीय मैदान में उत्तरी सरकार तट एवं कोरोमंडल तट शामिल है। उत्तरी सरकार तट का विस्तार गोदावरी डेल्टा से उत्तरी तटीय भाग तक है, जबकि कोरोमंडल तट कन्याकुमारी, जिसको केप कमोरिन भी कहते हैं, से कृष्णा डेल्टा तक विस्तारित है। तो यही मेन बात था। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाती है। तो ये बात सही है कि दिल्ली और आगरा के बीच में जो यमुना नदी आती है तो अधिकांश समय ये मृत जैसी रहती है, मतलब कि डेड डेथ स्थिति रहता है इसका। कारण इसके पीछे क्या है? यमुना असतत वाहिनी नदी है, तो ये गलत है। यमुना असतत नहीं, सतत वाहिनी नदी है, मतलब हमेशा बहती रहती है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि प्रदूषण के कारण दिल्ली और आगरा के मध्य में अधिकांश समय में ये यमुना नदी डेड पाई जाती है। वही व्याख्या में लिखा हुआ है कि सतत वाहिनी नदी है यमुना, और इसका उद्गम स्थान कहाँ है यमुना, ये यमुना नदी का? तो यमुनोत्री ग्लेशियर इसका उद्गम स्थान है। और दिल्ली और आगरा के मध्य वर्ष के अधिकांश समय में यमुना नदी मृत हो जाने के कारण प्रदूषण है। अच्छा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया।
निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है? तो भारत में ज्वालामुखी द्वीप उपलब्ध विकल्प के हिसाब से बैरन द्वीप है, ठीक है। अच्छा, बैरन द्वीप सिर्फ भारत में ही ज्वालामुखी द्वीप नहीं है, ये एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है बैरन द्वीप, जो कहाँ मिलेगा हमको? अंडमान निकोबार द्वीप का जब मैप देखेंगे तो वहाँ हमें मिल जाएगा ये। अच्छा, जब अंडमान निकोबार के बारे में बात कर ही रहे हैं तो कुछ फैक्ट्स मैंने कलेक्ट कर रखे हैं, वो देख लीजिए, एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला फैक्ट तो ये है कि अंडमान और निकोबार ये दोनों को 10 डिग्री चैनल अलग करता है। मैं पेन का यूज कर लेता हूँ थोड़ा सा तो आपको पता चलेगा। ये देखिए 10 डिग्री चैनल जो है अंडमान और निकोबार के बीच में है। एक और चैनल इससे पूछा जाता है 6 डिग्री चैनल। तो जो निकोबार है और सुमात्रा है, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा, इन दोनों के बीच का जो चैनल है वो 6 डिग्री चैनल है। तो क्वेश्चन पूछ लेगा कि ग्रेट, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के बीच में कितने डिग्री चैनल अलग करता है, तो 6 डिग्री चैनल, जबकि अंडमान और निकोबार को अलग करने वाला चैनल है 10 डिग्री चैनल, ठीक है, ये बात हो गया। अच्छा, भारत का दक्षिणतम बिंदु जिसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं वो भी अंडमान निकोबार में ही है। अंडमान निकोबार का ग्रेट निकोबार जो है द्वीप उस पर ये है। और यही ग्रेट निकोबार के बारे में भी बात मैं कर रहा था, ग्रेट निकोबार और सुमात्रा के बीच की जो चैनल है वो 6 डिग्री का है और ग्रेट निकोबार पर ही इन भारत का दक्षिणतम बिंदु है जिसका नाम क्या है, इंदिरा पॉइंट। और उत्तरतम बिंदु क्या है ये आप बताइए कमेंट बॉक्स में। एक दो फैक्ट और है, डक्कन पैसेज आपको मिलेंगे तो ये मिलेगा आपको साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में मिलेगा डक्कन पैसेज। और एक खास बात यह है कि यही साउथ अंडमान में जो पोर्ट ब्लेयर है, प्रशासनिक हेडक्वार्टर मतलब कि एडमिनिस्ट्रेटिव हेडक्वार्टर जो है अंडमान निकोबार का कैपिटल, वो यही है पोर्ट ब्लेयर। किस पे? साउथ अंडमान द्वीप पर। एक खास और और, और है खास बात की कोको स्ट्रेट, तो कोको स्ट्रेट आपको मिलेगा नॉर्थ अंडमान और कोको द्वीप के बीच में। ये कोको द्वीप पर म्यांमार का राज्य है, तो कोको द्वीप और को, ये नॉर्थ अंडमान के बीच में कोको स्ट्रेट आपको मिलेगा जब आप मैप देखेंगे तो। तो ये सारी बातें थी। अच्छा, इसमें द्वीपों की संख्या पाँच सौ बहत्तर है, 572। मैं जल्दी जल्दी सारा बोल देता हूँ फिर से। 10 डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार द्वीप समूह को अलग करता है। 6 डिग्री चैनल ग्रेट निकोबार और सुमात्रा द्वीप को अलग करता है। उसके बाद भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट, वो ग्रेट निकोबार पर ही स्थित है। एक डेक्कन पैसेज मिलेगा मैप में, वो साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है और साउथ अंडमान पर ही ये पोर्ट ब्लेयर स्थित है, ठीक है। कोको स्ट्रेट ये नॉर्थ अंडमान और कोको द्वीप के बीच में है और कोको द्वीप पर राज्य म्यांमार का है। द्वीपों की संख्या की बात करें तो पाँच सौ बहत्तर इन फाइव हंड्रेड सेवेंटी टू द्वीप हैं अंडमान निकोबार में, और बैरन द्वीप अंडमान निकोबार में ही मिलेगा, जो न सिर्फ भारत का ज्वालामुखी द्वीप है बल्कि ए, साउथ एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप है। अब आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं। भारत में आधे से अधिक सोयाबीन का उत्पादन प्राप्त होता है, तो भारत में आधा से ज़्यादा सोयाबीन का उत्पादन सिर्फ और सिर्फ मध्य प्रदेश में ही प्राप्त हो जाता है, तो विकल्प ए इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, जब सोयाबीन की बात कर ही रहे हैं तो हमें ये पता होना चाहिए कि सोयाबीन में सबसे ज़्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है, मतलब साइंस के दृष्टि से मैं बोल रहा हूँ, ये क्वेश्चन बनते हैं साइंस में। अच्छा, सबसे ज़्यादा प्रोटीन की जो मात्रा होती है, प्रोटीन की कमी हो जाने से कौन सा रोग होती है, ये भी पूछता है कभी कभी। तो मेरास्मस रोग या सूखा रोग या फिर क्वासीएरकर रोग भी बच्चों में हो जाता है। तो याद रखना है प्रोटीन की कमी से मेरास्मस रोग या सूखा रोग जिसको कहते हैं और क्वासीएरकर रोग, ये दोनों रोग हो जाते हैं प्रोटीन की कमी से। जो सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? सोयाबीन में। सबसे ज़्यादा पाया कहाँ जाता है सोयाबीन, मतलब खेती कहाँ होती है? तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। अच्छा, प्रोटीन का काम क्या होता है शरीर में? सेल वृद्धि करना और सेल की मरम्मत करना, मतलब कोशिका की वृद्धि और कोशिका की मरम्मत करना। यहाँ तक कि ये एंटीबॉडी के रूप में भी काम करता है प्रोटीन और शरीर को सुरक्षा प्रदान करता है। एक खास बात और है कि मेटाबॉलिज्म की जब का, काम होता है हमारे शरीर में तो एंजाइम के रूप में काम करता है प्रोटीन। तो ये चार पांच फैक्ट थे, मैंने जोड़ जाड़ के बता दिया है। क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है इन सब बातों से। नेक्स्ट है श्वेत क्रांति संबंधित है, तो श्वेत क्रांति दरअसल दूध उत्पादन से संबंधित है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, जब दूध उत्पादन की बात कर रहे हैं तो वर्गीज कुरियन का नाम याद आना चाहिए, क्योंकि फादर ऑफ मिल्क रेवोल्यूशंस के नाम से जाने जाते हैं वर्गीज कुरियन। अच्छा, हमने जब वो पढ़ा था आर्थिकी, तो उसमें एक बात था कि दूध के उत्पादन में उत्तर प्रदेश शीर्ष राज्य में है, मतलब सबसे ज़्यादा दूध उत्पादन के मामले में राज्यों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश एक नंबर पर है। और भारत में दूध की उपलब्धता तीन सौ चौरानवे ग्राम प्रतिदिन प्रति व्यक्ति है, ठीक है। अगर पूरी दुनिया के स्तर पर बात करें तो दूध उत्पादन में भारत सबसे एक नंबर पर है। और याद कीजिए, जब आप उत्तर प्रदेश की समीक्षा या आर्थिक समीक्षा देख रहे थे, जो वीडियो अपलोडेड है, तो उसमें एक समूल शब्द आया था। क्या मतलब है समूल का? तो सहारनपुर मिल्क, सहारनपुर महिला मिल्क यूनियन, ऐसे करके इसका फुल फॉर्म है। तो अभी ऐसे क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि बजट में था ये, सॉरी आर्थिक सर्वे में था कि समूल की स्थापना कहाँ हुई है, तो सहारनपुर जनपद में हुई है। और समूल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म है सहारनपुर महिला मिल्क यूनियन, ठीक है। अच्छा, एक दो बातें और था, जब दूध की बात कर रहे हैं तो थोड़ा देख लेते हैं। यूपी में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली गाय की नस्ल का क्या नाम है? साहिवाल। और इंडिया में सबसे ज़्यादा गाय के ये दूध देने वाली गाय का नस्ल का क्या नाम है? गिर। विश्व के स्तर पर सबसे ज़्यादा दूध देने वाली नस्ल का क्या नाम है? हेल्स्टीन फीजियन। और ये, ये सानेन बकरी जो है वो क्या कही जाती है? सानेन बकरी शायद गरीबों की गाय कही जाती है क्या? नहीं नहीं, दूध की रानी कही जाती है। सानेन बकरी दूध की रानी कही जाती है। और गरीबों की गाय तो बकरी को कहा था गांधी जी ने। तो ये बातें कुछ कुछ थी जो इससे संबंधित बातें हैं। नेक्स्ट, अब 2015 में जो री एग्जाम हुए थे उसके प्रश्न हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों के मत्स्य उत्पादन का सही अवरोही क्रम बताइए। तो इसमें कुछ बातें हैं, उसको जरूर देख लीजिएगा। पहले मैं इसका आंसर बता देता हूँ। इसका आंसर ऐसे है सी, आंध्र प्रदेश, गुजरात, केरल, तमिलनाडु। लेकिन इसको करंट डेटा से मैं अपडेट करता हूँ।
देखिए, जब घटना चक्र का आर्थिकी निकला है, उसका पेज नंबर इकतालीस में ये बात है दर्ज कि पाँच शीर्ष राज्यों की अगर श्रेणी की बात करें मत्स्य उत्पादन में, मतलब मछली के उत्पादन में, तो सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है, फिर वेस्ट बंगाल में होता है, फिर उड़ीसा में होता है, फिर तमिलनाडु में, फिर गुजरात में। मैं फिर से बोलता हूँ, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, तमिलनाडु और गुजरात, यानी कि सबसे ज़्यादा मछली उत्पादन आंध्र प्रदेश में होता है, ठीक है। और तीसरे नंबर पे देख रहे हैं आप, देखिए मैं पेन का यूज करता हूँ, तीसरे नंबर पे क्या लिखा हुआ है? तीसरे नंबर पर उड़ीसा लिखा हुआ है। अब देखिए उसी घटना चक्र के बारे में मैं बताता हूँ। पेज नंबर 85 में जब आप देखेंगे तो पेज नंबर 85 में आपको मिलेगा यूपी का सर्वे। यूपी के सर्वे में लिखा हुआ है, मतलब आर्थिक सर्वे, यूपी के सर्वे में लिखा हुआ है कि मत्स्य उत्पादन में दुनिया में दूसरे नंबर पर भारत आता है और उत्तर प्रदेश का स्थान तीसरा है। आपको समझ में आ रहा है बात, क्या कंट्राडिक्शन है? मैं फिर से बता रहा हूँ, एक ही किताब है घटना चक्र का, पेज नंबर 41 में लिखा हुआ है कि तीसरा राज्य जो है मछली के उत्पादन में वो उड़ीसा है और सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है आंध्र प्रदेश में और दूसरे उत्पादन होता है वेस्ट बंगाल में। इसमें कोई विवाद नहीं, उसमें भी यही बात लिखा हुआ है 85 नंबर भी पेज में भी। लेकिन तीसरे नंबर पे यहाँ लिखा हुआ है उड़ीसा और यहाँ पे लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश। अब सवाल है कि मानेंगे किसको? तो देखिए अब यहाँ पर एक तर्क भी है। ये जो डेटा दिया हुआ है पेज नंबर 41 वाला, वो 18 से 19 वाला डेटा है, ठीक है, 18 से 19 वाला। और ये जो डेटा है 85 नंबर पेज पर, ये दरअसल एक करेंट डेटा है, इससे नया डेटा ये है। तो मानना यही है जो उत्तर प्रदेश सर्वे में बताया है, क्योंकि उत्तर प्रदेश सर्वे उत्तर प्रदेश सरकार का प्रमाणिक डॉक्यूमेंट है। तो ध्यान रखना है, तीसरे नंबर पे जो मछली उत्पादन में आता है नाम, वो उत्तर प्रदेश का आता है, ठीक है। पहला नंबर पे अरुणाचल या आंध्र प्रदेश, दूसरा पे बस वेस्ट बंगाल और तीसरा पे यूपी, यूपी के डॉक्यूमेंट के अनुसार और लेटेस्ट फैक्ट के अनुसार। उम्मीद है आप समझ गए होंगे मैं जो कहना और बताना चाह रहा हूँ। प्रमाणिकता की बात भी मैंने कर दी है, पेज नंबर 41 और 85 पे आप जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट जो प्रश्न है, सूची एक को सूची दो से मिलाना है, एक में जनजाति है, दूसरे में राज्य है। तो टोडा जनजाति जो है वो टोडा जनजाति तमिलनाडु में मिलती है, ये पिछले वीडियो में भी हमने कई बार चर्चा कर लिया है। और तो इसलिए एक का तीन है, तो एक का तीन तो दो विकल्प में एलिमिनेट तो हो नहीं रहा है। अब ये और आगे देखते हैं, लेपचा जनजाति आपको सिक्किम में मिलेगी, तो बी का एक सिर्फ और सिर्फ एक ही विकल्प में है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो जाएगा। मैं सही सही पढ़ देता हूँ कि टोडा जनजाति तमिलनाडु में, लेपचा जनजाति सिक्किम में, बिरहोर जनजाति झारखंड में और गारो जनजाति मेघालय में। तो अच्छा, कुछ कुछ याद रखने वाले फैक्ट बता देता हूँ। देखिए, गारो जनजाति जो है ना, गारो के नाम से आपको गारो हिल मिलेगा। कहाँ? गारो खासी जयंती आपको मिल जाएगा, नॉर्थ ईस्ट वाले जब मैप देखेंगे फिजिकल मैप, उसमें मिल जाएगा। तो गारो हिल पर ही गारो जनजाति रहती है और गारो हिल है कहाँ? मेघालय में। अच्छा, एक दो फैक्ट और है जिससे ये फैक्ट याद रह जाएंगे, मेरा जैसा उम्मीद है। टोडा जनजाति के बारे में तो आपको तो कई बार बता ही चुका हूँ कि आप जैसे ही मैप देखेंगे तो दक्षिण भारत की सबसे जो ऊंची चोटी है वो अनामुडी है, जिसकी ऊंचाई है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर। आपको रिवीजन हो रहा होगा ये सब बोलने से।
और ये चोटी, अनामुडी चोटी किस पर्वत पर है? अन्नामलाई पर्वत पर। तो अन्नामलाई पर्वत और फिर उसके ऊपर में आप देखेंगे, यानी नॉर्थ साइड में, उत्तर दिशा में अन्नामलाई पर्वत के, तो पालघाट मिलेगा और पालघाट के ऊपर आपको नीलगिरी पर्वत मिलेगा। मतलब ये हुआ कि नीलगिरी और अन्नामलाई पर्वत के बीच में पालघाट है। तो जो नीलगिरी है, इसी नीलगिरी पर्वत पर या फिर पालघाट में मूल रूप से जो जनजाति रहती है उसी का नाम है टोडा। और इनका जो मेन काम है वो है पशुपालन, यानी कि भैंस का पालन करने का काम इनका मेन है। और जब नीलगिरी की बात कर ही रहे हैं तो नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी डोडा बेटा है, आपने भी देखा होगा, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है, ठीक है। लेकिन दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन है? अनामुडी है, जो अन्नामलाई पर्वत पर है, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर, यानी सत्ताईस सौ में पाँच मीटर कम है, ठीक है। तो ये हो गया टोडा जनजाति के बारे में। अब एक है बीरहोर जनजाति। तो बीरहोर जनजाति झारखंड में है, आपको तो याद रहेगा ही, लेकिन एक बात बता देता हूँ, इनके बारे में एक मान्यता है कि जिस पेड़ को ये छू देते हैं ना बीरहोर जनजाति, उस पर बंदर कभी चढ़ते ही नहीं है। तो ये, और ये पाए कहाँ जाते हैं? झारखंड में। अच्छा, गारो के बारे में बता ही दिया, गारो हिल्स हैं और लेपचा सिक्किम में है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो जो सही सुमेलित है पहले उसे देख लेते हैं। एक साइड है गर्म जल स्रोत, दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो मणिकरण गर्म जल स्रोत हिमाचल प्रदेश में मिलेगा, अनहोनी गर्म जल स्रोत मध्य प्रदेश में मिलेगा, तप्त पानी गर्म जल स्रोत ये उड़ीसा में मिलेगा, जबकि ज्वालामुखी जो है ये दरअसल जम्मू एंड कश्मीर में नहीं, ये कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में मिलेगा, ठीक है। और ज्वालामुखी के बारे में एक बात और है गर्म जल स्रोत के बारे में कि हिंदू धर्म के प्रसिद्ध इक्यावन शक्तिपीठों में से एक ज्वालामुखी शक्तिपीठ यहीं स्थित है। कहाँ? कांगड़ा जिला हिमाचल प्रदेश में। तो विकल्प बी इसका सही आंसर था। नेक्स्ट, दूध गंगा नदी निम्न में से किसमें अवस्थित है? तो दूध गंगा नदी जम्मू एंड कश्मीर में भी है और उत्तराखंड में भी है। व्याख्या में देखिए लिखा हुआ है, दूध गंगा नामक नदियां जम्मू कश्मीर के अतिरिक्त उत्तराखंड एवं महाराष्ट्र में भी प्रवाहित होती है। अभी लिखिए महाराष्ट्र का भी नाम आ गया, तो इस हिसाब से ये ए और सी दोनों इसका आंसर हो जा रहा है। और उत्तर प्रदेश ने विकल्प सही क्या माना था? ए माना था, यानी जम्मू एंड कश्मीर माना था। तो ध्यान रखना कि पहले ये जम्मू कश्मीर को मान चुके हैं यूपीपीसीएस आयोग। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा ध्वस्त नगर नहीं है? ध्वस्त नगर को अंग्रेजी में घोस्ट टाउन कहते हैं। तो ध्वस्त नगर कौन सा नहीं है? तो जो अच्छा जो नहीं है उसे पहले देख लेते हैं। चरखारी नहीं है, क्यों? क्योंकि चरखारी महोबा जिले के पास एक वर्तमान नगर है, अभी भी चरखारी नगर है, तो विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। तो फिर घोस्ट नगर है कौन कौन सा? धनुषकोडी घोष नगर है, घोस्ट नगर है, जिसको घोस्ट नगर मतलब ध्वस्त नगर, पहले नगर था जमाने के किसी इतिहास में, अब नहीं है नगर ये। तो धनुषकोडी, कुलधारा और लखपत, ये तीनों क्या है? ध्वस्त नगर है। थोड़ा थोड़ा और बारीक बात जान लेते हैं, क्योंकि ऐसे ही घुमा घुमा के पूछ देता है क्वेश्चन, अभी कुछ रहेगा फिर इर्द गिर्द से पूछ देता है। तो देखिए धनुषकोडी आपको पता है कहाँ मिलेगा? जब आप इंडिया का मैप देखेंगे तो गल्फ ऑफ मन्नार आपको याद आ ही रहा होगा, कोरोमंडल तट, अभी तो बात किया था कोरोमंडल तट के बारे में।
तो कोरोमंडल तट, गल्फ ऑफ मन्नार, वहीं पे आपको पाक स्ट्रेट मिलेगा जो श्रीलंका और भारत को अलग करता है, और फिर पंबन चैनल भी वहीं पर मिलेगा। वहीं पे है धनुषकोडी, और कहते हैं कि ज़माने के किसी इतिहास में यहाँ एक अच्छा शहर हुआ करता था धनुषकोडी पर, मगर अब ये शहर ध्वस्त हो चुका है, तो इसी को घोस्ट टाउन यानी ध्वस्त नगर कहते हैं, ठीक है। अब आते हैं कुलधारा के बारे में। कहाँ मिलेगा कुलधारा हमें? जब आप राजस्थान का मैप देखेंगे तो जैसलमेर आपको आसानी से दिखेगा, और जैसलमेर के पास ही, शायद ये एटलस वाले मैप में ना दिखे लेकिन आप गूगल पे देखेंगे तो आपको मिल जाएगा, जैसलमेर के पास ही आपको कुलधारा मिलेगा, और कुलधारा के पास ही वहाँ पर डिजर्ट नेशनल पार्क भी है। तो कुलधारा ना मिले तो डिजर्ट नेशनल पार्क जरूर देखिएगा, वहीं पर है कुलधारा। और इसका निर्माण जो है कुलधारा का, ये पालीवाल ब्राह्मणों ने किया था, और कहते हैं कि वहाँ के कुछ शासक थे तो वो लोग बहुत मतलब जोर ज़बरदस्ती करते थे, तो उन लोग वहाँ से चले गए जो लोग रहते थे मतलब कुलधारा जगह पर, और उन्होंने साप श्राप दे दिया, कुछ श्राप दे दिया होगा, नकारात्मक श्राप, तो कुलधारा इसलिए नगर ध्वस्त हो गया, यानी घोष नगर कहलाने लगा। कहाँ है? जैसलमेर के पास। अब एक है लखपत। लखपत कहाँ मिलेगा? तो लखपत तो मैप में आपको मिल जाएगा, लिखा हुआ है। जैसे ही आप गुजरात वाला मैप देखेंगे, भारत के मैप में गुजरात वाला पार्ट, तो वहीं पर आपको कोरी क्रिक दिखेगा। कोरी क्रिक के मुहाने पर ही लखपत नाम का लगा लिखा हुआ है, लखपत अंग्रेजी में लिखा हुआ है लखपत। तो लखपत ये कच्छ में है, कच्छ कहाँ? गुजरात में है, ठीक है। तो लखपत, कुलधारा, धनुषकोडी ये तीनों है ध्वस्त नगर, इसी को अंग्रेजी में घोस्ट टाउन कहते हैं। और सबके बारे में थोड़ी थोड़ी स्टोरी मैंने इसलिए बता दी ताकि याद रखने में थोड़ा आसानी हो। आप वीडियो बढ़ा बढ़ा के देख लीजिएगा दो तीन बार एग्जाम में जाने से पहले, तो लाभ तो करेगा ही। नेक्स्ट है, भारत की निम्न झीलों में से कौन जम्मू एवं कश्मीर में अवस्थित है? तो जम्मू और कश्मीर में अवस्थित जो है वह है अंचार झील। श्रीनगर के पास अंचार झील है। मैप में दिखता नहीं है, लेकिन जब आप गूगल मैप में देखेंगे तो आपको दिख जाएगा अंचार झील, ठीक है। जो अन्य झील है उसके बारे में भी बात कर लेते हैं, क्योंकि ये सब पिछले वाले वीडियो में हमने देखा है कि आया हुआ है। तो फुलहर झील जो है, सॉरी फुलझर झील, ये यूपी में ही है। यूपी के मैप में आसानी से दिखता नहीं है, गूगल मैप देखेंगे दिख जाएगा। फुलझर झील कहाँ पे है? पीलीभीत जो जिला है, तो पीलीभीत के पास ही है फुलझर झील झील। और कहते हैं कि गोमती नदी जो है, गोमती नदी का उद्गम स्थान फुलझर झील ही है। अच्छा, एक प्रश्न मुझे करने का मन है आपसे, जो प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, वो किस नदी किनारे बसी हुई है? आपको पता है बहुत अच्छे से तो कमेंट मत कीजिएगा, अगर थोड़ा कन्फ्यूजन जैसा है तो ज़रूर कमेंट कर दीजिएगा। फिर है कोलेरू झील, तो कई बार हर लगभग लगभग हर साल ये विकल्प में है ही, विकल्प बन के आ जाता है। कोलेरू झील आपको पता है कि आंध्र प्रदेश में है, और जब आंध्र प्रदेश में झीलों की बात कर रहे हैं तो पुलिकट झील तो आपको समझ में आ ही रहा होगा, जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है पुलिकट झील। और एक हुसैन सागर झील के बारे में भी मैंने 2012 वाले वीडियो में बात किया है, जो कि पहले तो आंध्र प्रदेश में था, लेकिन अब तेलंगाना अलग हो गया 2014 में। तो हुसैन सागर झील हैदराबाद के पास आपको मिल जाएगा, हुसैन सागर झील। और जब हैदराबाद के बारे में बात कर रहे हैं तो हैदराबाद शहर कौन से नदी के किनारे है? चलिए बता ही देता हूँ, मूसी नगर नदी के किनारे है।
अच्छा अब एक अच्छा ये तो हो गया अंचार झील। अब हमीरसर झील, तो हमीरसर झील आपको मिल जाएगा गुजरात में मिल जाएगा आपको हमीरसर झील। और हमीरसर झील के साथ साथ एक लखतर झील भी है गुजरात में। तो हमीरसर झील और लखतर झील, हमीरसर झील मैप में दिखता नहीं है तो, लेकिन आपको लखतर झील मिल जाएगा। लखतर झील वहीं जहाँ नाल सरोवर है ना, अभ्यारण्य, पक्षी अभ्यारण्य, वहीं पर लखतर झील। हमीरसर झील पता है कहाँ पर है? अभी एक अजय देवगन की पिक्चर आई थी भुज करके, तो भुज स्थान जैसे ही ढूंढेंगे ना आप तो वहीं पर हमीरसर झील है। अब नेक्स्ट देखते हैं, सूची एक और सूची दो, झीलें और अवस्थिति देखनी है। तो अष्टामुडी झील, फिर से देखिए झील से ही क्वेश्चन है। अष्टामुडी झील केरल में है, पुलिकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की सीमा पर है, तो आंध्र प्रदेश तो कहीं है नहीं, इसलिए तमिलनाडु ही इसका आंसर हो जाएगा। तो पुलिकट झील तमिलनाडु में। और रूपकुंड कहाँ है? रूपकुंड उत्तराखंड में मिलेगा, सूरजकुंड हरियाणा में मिलेगा। देख लीजिए सब कुंड कुंड है, सूरजकुंड हरियाणा में, रूपकुंड उत्तराखंड में। चमोली के पास रूप, ये रूपकुंड मिल जाएगा आपको जब आप मैप में देखेंगे तो। ऐसे मैप में लिखा हुआ है नहीं, गूगल मैप में आपको देखना पड़ेगा। अच्छा, आंध्र प्रदेश की सीमा पर है, ये तो मैंने बोल ही दिया कि पुलिकट झील आंध्र प्रदेश की सीमा पर है। आंध्र प्रदेश में एक और कौन सा झील है आपको याद आ रहा है? अभी बात किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की निम्न मिट्टियों में से कौन बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित हुई है? तो बेसाल्ट लावा के उपक्षय, उपक्षय लिखा हुआ, उपक्षय के कारण जो निर्मित हुई है वो रेगुर मिट्टी निर्मित हुई है। विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, रेगुर मिट्टी के बारे में कितने फैक्ट हम जानते हैं? देखिए सात आठ फैक्ट मैं नोट करके रखा हूँ क्योंकि बार बार आता है एग्जाम में, तो देखिए मैं पढ़ता हूँ। आपने भी ये सुना होगा कि रेगुर मिट्टी को काली मिट्टी कहते हैं, और इसका काला रंग क्यों है? क्योंकि टिटनी फेरस मैग्नेटाइट नाम का अयस्क है, इसलिए इसका रंग काला है, ठीक है। इसी को लावा मिट्टी भी कहते हैं, किसको? रेगुर मिट्टी को। अच्छा, रेगुर मिट्टी के बारे में कभी कभी पूछा जाता है इसमें किस चीज़ की कमी होती है, तो नाइट्रोजन और पोटास और ह्यूमस, इन तीनों चीज़ की कमी होती है। फिर से बोलता हूँ, नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की कमी होती है रेगुर मिट्टी में या फिर काली मिट्टी में, ठीक है। आपको भी पता ही है कि कपास की खेती के लिए सबसे अच्छा जो मिट्टी होता है वो रेगुर मिट्टी यानी कि काली मिट्टी होता है। यही कारण है इसकी कपासी मिट्टी भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, कपास वैसे सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? गुजरात में। महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटका एमपी में आपको ये चीज़ें मिल जाएगी, मतलब ये चीज़ें मतलब काली मिट्टी मिल जाएगी। और विश्व स्तर पर काली मिट्टी को क्या नाम, किस नाम से जानते हैं? चेरनोजेम कहते हैं, चेरनोजेम विश्व स्तर पर, ठीक है। काली मिट्टी बोलें या चेरनोजेम बोलें या कपासी मिट्टी बोलें, लावा मिट्टी बोलें, जो बोलना है सब एक ही रूप है। चेरनोजेम यानी कि काली मिट्टी आपको विश्व के मानचित्र पर यूक्रेन में मिलेगा, यूएसए में मिलेगा, कनाडा में मिल सकता है। अच्छा, एक दो खास बात यह है इस रेगुर मिट्टी या काली मिट्टी की कि इसमें जल धारण की सबसे ज़्यादा क्षमता होती है, और यही कारण है कि इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं, क्योंकि सूखने पर इन मिट्टियों में दरार पैदा हो जाता है, तो इसको स्वतः जुताई वाली मिट्टी कहते हैं। उम्मीद है स्पष्ट हो गया होगा, सारा पुनः स्मरण रिवीजन हो रहा है आपको, क्योंकि वीडियो डालने का मेन तो यही है कि फास्ट रिवीजन हो जाए।
यही उद्देश्य है। देखिए मैं व्याख्या पढ़ देता हूँ, एक, एक तरह से फिर से हो जाएगा बातें सब। भारत में रेगुर मिट्टियों का निर्माण बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण हुआ है। इस काली मिट्टी, इसे काली मिट्टी भी कहते हैं। ये मिट्टियां दक्कन ट्रैप के उत्तरी भागों में, विशेष रूप से महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और आंध्र प्रदेश तथा कर्नाटक में पाई जाती है। ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने, निकले लावा के ठंडे होने के उपरांत उसके उपक्षय से होने से काली मिट्टी या रेगुर मिट्टी या कपास मिट्टी का निर्माण हुआ है। तो तीनों एक ही नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न नहरों में से किसे दामोदर नदी से निकाला, निकाला गया है? तो एडन नहर जो है ये दामोदर नदी से निकाला गया है। अच्छा, एडन नहर, नहर जो है ये आज़ादी के बाद, बाद बना है या आज़ादी के पहले? ये आज़ादी के पहले का है, 1938 में। यूपीएससी में बहुत बार ऐसे पूछ देते हैं, फैक्ट नहीं पूछते हैं लेकिन पूछ देते हैं यूपी आज़ादी के पहले कि आज़ादी के बाद। तो दामोदर नदी से नहर निकाला गया है एडन नहर 1938 में, यानी कि आज़ादी के पहले में। दामोदर नदी के बारे में एक दो फैक्ट और हमने पहले पढ़ा था। इसको बंगाल का शोक या बंगाल का अभिशाप भी कहते थे। हुगली में मिलकर ये हुगली नदी में मिलकर के ये बे ऑफ बंगाल में जाके बह जाता है। ठीक है, इसका उद्गम स्रोत कौन सा है? तो छोटा नागपुर का पठार। नेक्स्ट देखते हैं, कांडला निम्न में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है कौन? कांडला। तो विकल्प सी इसका सही आंसर है। अच्छा, और आगे कुछ है क्या? गुजरात के कच्छ जिले में स्थित है कांडला, एक फैक्ट ये हो गया। और फिर कार्गो हैंडल की मात्रा की दृष्टि से यह भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है, मतलब कि माल संचालन की दृष्टि से जो सबसे ज़्यादा जो कार्गो हैंडलिंग होता है वो इसी से होता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? तो बेलाडीला खान सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अच्छा, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित बेलाडीला, बेलाडीला कहाँ है? तो बस्तर जिले में है, मतलब छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला में ही बेलाडीला खान है, जो क्या है? ये सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है, क्योंकि यहाँ से उत्पादित लौह अयस्क को विशाखापत्तनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। तो ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट, निम्न में से किस राज्य में टीन अयस्क का प्रमुख भंडार है? तो छत्तीसगढ़ में टीन अयस्क का प्रमुख भंडार है, विकल्प सी इसका सही आंसर है। इतना ही था, 2015 के री एग्जाम तक सब समाप्त हो गया। बहुत जल्द ही मैं अपलोड कर दूंगा सारा वीडियो को। तो थैंक यू। वीडियो कैसा लगा, क्या सुधार की संभावना है, सुझाव जरूर दीजिए और सुनिए, शेयर जरूर कर दीजिए। मेरे मेहनताना यही है आपसे, क्योंकि शेयर करने से ही सब्सक्राइबर बढ़ेंगे और मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। Thank you. नमस्कार दोस्तों, तो भारत के भूगोल से संबंधित जो विगत वर्षों में UPPSCII में प्रश्न आए हुए हैं उसका हम विश्लेषण और अवलोकन कर रहे थे। इस कड़ी में 2012 से लेकर के 2015 तक के री एग्जाम तक के सभी प्रश्नों को हमने देख लिया है। इस वीडियो में 2016 के प्रश्न हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? तो नेलांग घाटी उत्तराखंड राज्य में स्थित है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर है। आपको याद होगा पिछले वीडियो से कि उत्तराखंड से संबंधित एक और पूछा गया था क्वेश्चन, रूपकुंड झील कहाँ है? तो रूपकुंड झील या रूपकुंड लेक ये भी उत्तराखंड के चमोली के आसपास है। तो उत्तराखंड से दो फैक्ट हो गया, नीलांग घाटी और रूपकुंड लेक। अच्छा, इसमें कुछ याद रखने के लिए फैक्ट है, जैसे भारत ची, चीन सीमा के निकट सुरम्य नेलांग घाटी है और इसको बंद कर दिया गया था उन्नीस सौ बासठ में जब चीन के चीन के साथ युद्ध हुआ तो उन्नीस सौ बासठ के युद्ध के बाद नागरिकों के लिए बंद कर दिया गया था नेलांग घाटी को। लेकिन मई 2015 में इसे पर्यटकों के लिए फिर से खोल दिया गया। तो ये नेलांग घाटी के बारे में है, इसीलिए शायद ये 2016 में क्वेश्चन में आया है। तो खैर वैसे याद रखना, नेलांग घाटी और रूपकुंड झील दोनों उत्तराखंड में है। नेक्स्ट, एक साइड सूची वन में पर्वतीय दर्रा है, दूसरे साइड राज्य है। तो माना पर्वतीय दर्रा ये उत्तराखंड में है। तो देखिए उत्तराखंड से तीन फैक्ट जुड़ गया, नेलांग घाटी उत्तराखंड में, माना पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में और रूपकुंड झील ये भी उत्तराखंड में। खैर अभी इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो माना पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में है, नाथुला दर्रा ये सिक्किम में मिलेगा और जोजिला दर्रा ये जम्मू एंड कश्मीर में और सिपकिला दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में। इसमें से तीन ऐसे विकल्प हैं जो पिछले वीडियो में भी हमने देखे हैं। फिर से एक बार रिपीट हो जाएगा, पढ़ लेते हैं। पर्वतीय दर्रा और राज्य, तो माना पर्वतीय दर्रा उत्तराखंड में है, नाथुला पर्वतीय दर्रा ये सिक्किम में है और जोजिला पर्वतीय दर्रा जम्मू एंड कश्मीर में है और सिपकिला पर्वतीय दर्रा ये हिमाचल प्रदेश में है। अच्छा, नाथुला दर्रा सिक्किम में है। सिक्किम से एक चीज़ याद आया, पिछले वर्ष में क्वेश्चन था लेप्चा जनजाति किस राज्य से संबंधित है, तो लेप्चा जनजाति भी सिक्किम से संबंधित है। और एक आया था जम्मू एंड कश्मीर से संबंधित अंचार लेक, अंचार झील कहाँ है, तो जम्मू एंड कश्मीर में है। तो ये पिछले वाले फैक्ट को मैंने कनेक्ट किया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? तो उपलब्ध विकल्प के हिसाब से गोंडवाना चट्टान प्रणाली जो है वो भारत में नवीनतम है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर है। व्याख्या पढ़ देता हूँ। लिखा हुआ है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण आर्कियन क्रम की चट्टानों के रूपांतरण अथवा भ्रंशन से हुआ है। तो मतलब कि धारवाड़ जो चट्टाने हैं वो आर्कियन चट्टानों से निर्मित हुए हैं। दूसरा पॉइंट है, ये शिलाएं अत्यधिक धात्विक है, मतलब कि धारवाड़ क्रम में बहुत सारी धातुएं मिलेगी जिनमें सोना, लोहा, मैग्नीज, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा आदि खनिज प्राप्त होते हैं। कुडप्पा क्रम की चट्टानों का निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले आर्कियन था, आर्कियन के बाद धारवाड़ बना और धारवाड़ के बाद अब ये कुडप्पा चट्टानें बनी है। विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है। तो इसका मतलब फिर से अगर सीक्वेंस लगाएं तो आर्कियन, आर्किनियन क्रम की चट्टानें, फिर धारवाड़ क्रम की चट्टानें, फिर कुडप्पा क्रम की चट्टानें और उसके बाद फिर विंध्यन क्रम की चट्टानें। और विंध्यन क्रम की चट्टान चट्टानों का निर्माण कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है। इनमें चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी तथा बर्न मिट्टी प्राप्त होती है। और विंध्यन क्रम की चट्टानों के काफ़ी समय बाद गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ है। भारत का अधिकांश कोयला गोंडवाना क्षेत्र से ही प्राप्त होता है। इस क्षेत्र का कोयला उच्च श्रेणी का होता है। यहाँ सर्वाधिक बिटुमिनस कोयले की प्राप्ति होती है। इसमें सल्फर की मात्रा न्यून होती है, मतलब सबसे कम होती है। तो लेकिन यहाँ पर तो था ही नहीं ये गोंडवाना, तो इसमें विकल्प में गोंडवाना, अच्छा गोंडवाना ही है, तो इसीलिए तो आंसर गोंडवाना हुआ है। तो मैं फिर से एक बार बोल देता हूँ, सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानें थी, उसके बाद धारवाड़ क्रम की चट्टानें चट्टान बनी है, जिसमें मतलब धातुएँ बहुत सारी है, और धारवाड़ के बाद कुडप्पा क्रम की चट्टाने का निर्माण हुआ है, फिर विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ है, और उसके बाद फिर लास्ट में गोंडवाना क्रम की चट्टानों का। इसीलिए भारत में नवीनतम जो चट्टान क्रम है वो गोंडवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित दर्रों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? तो जोजिला दर्रा से लेह जाया जाता है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर है। व्याख्या पढ़ता हूं तो और स्पष्टीकरण होगा। जोजिला दर्रा, दर्रा श्रीनगर को लेह से जोड़ता है और बनिहाल दर्रा जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है, जबकि सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है। मतलब ये हुआ कि हिमाचल प्रदेश से अगर हम तिब्बत जाएंगे तो सिपकिला दर्रा के द्वारा जाया जा सकता है, और अगर हमें जम्मू से श्रीनगर जाना है तो हमें बनिहाल दर्रा से होकर के मतलब जा सकते हैं हम, और अगर श्रीनगर अगर हमें लेह जाना है श्रीनगर से तो हम जोजिला दर्रा के से जा सकते हैं। नेक्स्ट, भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। तो भारतीय प्रायद्वीप मतलब कि दक्षिण भारत, तो आपको समझ में आ रहा होगा कि रिपीटेड क्वेश्चन है ये। तो हमें पता है कि भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुदी है, और अनाईमुदी की ऊंचाई भी हमें याद आ ही रहा होगा क्योंकि तीन चार बार डिस्कस कर दिए हैं, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर, यानी सत्ताईस सौ में पाँच मीटर कम, ठीक है। तो अनाईमुदी, और ये कौन से पर्वत पर है अनाईमुदी? अन्नामलाई पर्वत पर। अन्नामलाई पर्वत के उत्तर में आपको मैप में पालघाट मिलता है, और पालघाट के आगे फिर हमें मिलता है नीलगिरी पर्वत। नीलगिरी पर्वत से संबंधित दो फैक्ट महत्वपूर्ण है। एक, नीलगिरी पर्वत की सबसे जो ऊंची चोटी है वो है डोडा बेटा, छब्बीस सौ सत्ताईस मीटर। और नीलगिरी पर्वत मतलब नीलगिरी, नीलगिरी पर्वत पर ही जो मूल जनजाति हैं उनका नाम क्या है? टोडा जनजाति। और उनका जो मुख्य व्यवसाय है वो पशुपालन, वो भैंस पालन का काम करते हैं। तो ये सारी बातें आपको तो याद आ ही रही होगी, सारा कई बार हमने बात कर लिया है। इसमें एक फैक्ट और जुड़ जाता है कि अगर हमें अना अनामुडी जो ये चोटी है ये केरल के कौन से ज़िले में मिलेगी, तो इडुक्की ज़िले में मिलेगी, यही है। अब देखिए यहाँ पर डोडा बेटा का नाम लिखा हुआ है, डोडा बेटा नीलगिरी की ऊंची चोटी है, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर इसकी ऊंचाई है। और एक है उटकमंड, ये बाईस सौ चालीस मीटर ऊंचाई, ये भी दक्षिण भारत में चोटी है। और महाबलेश्वर चौदह सौ अड़तीस मीटर की है। तो खैर हमें बस वही फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में नलकूपों द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक है? तो नलकूप द्वारा जो संचित भूमि की मात्रा सबसे ज़्यादा अगर किसी राज्य में है तो उत्तर प्रदेश में है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य देश का सत्तर प्रतिशत से अधिक कॉफ़ी अकेले पैदा करता है? तो कर्नाटका। कर्नाटक, भारत में जितना कॉफ़ी होता है उसका सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा अकेले कर्नाटक राज्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पर्यटन के स्वर्ण त्रिभुज में सम्मिलित शहर है। तो स्वर्ण त्रिभुज में सम्मिलित शहर है आगरा, दिल्ली और जयपुर। ये तीनों को भारतीय पर्यटन का स्वर्ण त्रिभुज कहते हैं। किसको? आगरा, दिल्ली और जयपुर को। अच्छा, अच्छा इसमें देख लेते हैं व्याख्या में क्या लिखा हुआ है। भारतीय पर्यटन के संदर्भ में स्वर्ण त्रिभुज में आगरा, दिल्ली एवं जयपुर सम्मिलित हैं। मानचित्र पर दिल्ली, आगरा और जयपुर द्वारा त्रिभुज का आकार निर्मित करने के कारण यह नाम दिया गया है। तो मानचित्र पर जब हम देखेंगे तो एक त्रिभुज का आकार बन जाता है। अच्छा, एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी ऐसा कुछ पूछा जाता है जिसमें वो अफीम वाला क्षेत्र आता है ना, अर्धचंद्र और फिर स्वर्णिम त्रिभुज ऐसे करके कुछ आता है, आपको याद आ रहा होगा, वो रिवीजन करने योग्य है, मुझे अच्छे से याद नहीं आ रहा है इसलिए मैं नहीं बोल पा रहा हूँ अभी। नेक्स्ट क्या है, भारत के पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को जिस अन्य नाम से भी जाना जाता है वह है, तो उसको कोंकण के नाम से जाना जाता है। हमें पता है कि चार प्रकार के तट मिल जाते हैं पूर्वी और पश्चिमी मिला करके। अगर हम पश्चिम दिशा में बात करें, भारत के पश्चिम दिशा में, तो उत्तर में पश्चिम, पश्चिमी घाट का उत्तरी जो पार्ट है उसको हम कोंकण कहते हैं, और जो दक्षिणी पार्ट है उसको हम क्या कहते हैं, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, भारत का पश्चिमी तट तटीय मैदान संकीर्ण है, इसके उत्तरी भाग को कोंकण तथा दक्षिणी भाग को मालाबार तट कहते हैं, जबकि पूर्वी तटीय मैदान में जो पूरब वाला भाग है उत्तरी सरकार तट एवं कोरोमंडल तट है। उत्तरी सरकार तट का विस्तार गोदावरी डेल्टा से उत्तरी तटीय भाग तक है, जबकि कोरोमंडल तट कन्याकुमारी यानी जिसको केप कमोरिन कहते हैं, कन्याकुमारी से कृष्णा डेल्टा तक है। तो ये है सारा क्वेश्चन। क्या पूछ रहा था, पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं, तो पश्चिमी तटीय मैदान के उत्तरी भाग को कोंकण कहते हैं। नेक्स्ट, तातीपाका तेल शोधनशाला अवस्थित है, तो तातीपाका तेल शोधनशाला आंध्र प्रदेश राज्य में अवस्थित है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, अच्छा हाँ, अच्छा आंध्र प्रदेश से याद आया, एक वीडियो मैंने अपलोड किया था आर्थिकी वाला, तो उससे संबंधित था कि अंडा उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा है, आंध्र प्रदेश ही है। और एक चीज़ और था जिसमें शीर्ष राज्य था आंध्र प्रदेश, अंडा के साथ साथ क्या था याद नहीं आ रहा है। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, ऊन उत्पादन में शीर्ष राज्य कौन सा था, राजस्थान था। नेक्स्ट इसमें जो क्वेश्चन है वो है दक्षिण पश्चिम मानसून से संबंधित। तो दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहाँ होती है, तो सबसे कम वर्षा उपलब्ध विकल्प में से चेन्नई में होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है, तो जो सही है उसे पहले देख लेते हैं। जैसे सरदार सरोवर बांध जो है वो नर्मदा नदी पर है, गांधी सागर बांध चंबल नदी पर है, नागार्जुन सागर बांध ये कृष्णा नदी पर है, जबकि तिलैया बांध ये कोनार नहीं बराकर नदी पर मिलेगा। तो इसलिए विकल्प बीस का सही आंसर है। देखिए व्याख्या में भी लिखा हुआ है कि तिलैया बांध झारखंड राज्य के कोडरमा जिले के बराकर नदी पर अवस्थित है, तो इसलिए विकल्प बीस का सही आंसर हो गया। तो 2016 वाला सारा प्रश्न समाप्त हो गया। वीडियो कैसा लगा, क्या सुधार की संभावना है, आप जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। और हाँ, शेयर कर दीजिए, हो सके तो सब्सक्राइबर बढ़ाने में मेरी मदद कीजिए, एक हज़ार तक पहुंचाना है, वैसे 500 से ऊपर तक तो आपने पहुंचा दिया है। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, तो हम भारत के भूगोल से संबंधित प्रश्नों को देख रहे थे जो यूपीपीसीएस में आए हुए हैं। तो इस कड़ी में 2012 से लेकर के 2016 तक के जितने भी प्रश्न हैं सबको हमने देख लिया है। अब इस वीडियो में 2017 के सभी प्रश्न हैं। तो देखिए, सबसे पहला है सूची एक को दो से मिलाना है, एक साइड संस्थान है और दूसरे साइड शहर है। तो वन अनुसंधान संस्थान कहाँ है? ये दरअसल देहरादून में है, आधा क्वेश्चन इधर है, तो मैं सही सही सिर्फ पढ़ देता हूँ, अगर आए क्वेश्चन रिपीट हो तो आप बना लीजिएगा। तो वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है, देहरादून हुई उत्तराखंड की राजधानी।
भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान ये झांसी में है। फिर से बोल रहा हूँ, भारतीय चारागाह चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में है। नेक्स्ट है केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान, ये जोधपुर में है और भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये न्यू दिल्ली में है। तो विकल्प बी इसके हिसाब से आंसर है। मैं एक बार फिर से बोल देता हूँ तो शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ये नई दिल्ली में है। नेक्स्ट, फिर से सूची एक को दो से मिलाना है। एक साइड पर्वतीय दर्रा है और राज्य है। पिछले वर्ष भी जब हमने देखा तो पर्वतीय दर्रों से संबंधित क्वेश्चन थे। खैर, आपको पता ही है कि सिपकिला कहाँ है। सिपकिला हिमाचल प्रदेश में है। जो सम्मिलित नहीं है उसको चुनना है, तो जो सुमेलित है पहले उसको देख लेते हैं। तो सिपकिला हिमाचल प्रदेश में है। बामडिला, बॉमडिला ये बामडिला लिखा हुआ है, दरअसल उसको बॉमडिला बोलते हैं, तो बॉमडिला अरुणाचल प्रदेश में है। और जोजिला दर्रा ये जम्मू एंड कश्मीर में है, जबकि नाथुला दर्रा मेघालय में नहीं सिक्किम में है। तो इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर है, क्योंकि यही गलत सुमेलित है। अब कुछ कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट देख लेते हैं। जैसे हमने एक देखा था बनिहाल दर्रा पिछले वाला वीडियो में। तो बनिहाल दर्रा क्या करता है? बनिहाल दर्रा दरअसल जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है। मतलब कि अगर जम्मू में हम हैं और श्रीनगर जाना है मुझे तो बनिहाल दर्रा से हम जाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से सिपकिला जो दर्रा है, तो अगर हम हिमाचल प्रदेश में हैं और मुझे तिब्बत जाना है तो सिपकिला दर्रा से ही हम जाएंगे। और नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट था जोजिला दर्रा। तो जोजिला दर्रा अगर हम श्रीनगर में हैं और हमें लेह जाना है तो जोजिला दर्रा से होते हुए जाना होगा हमें। लेह से एक बात याद आया, केंद्र सरकार ने इस बजट में लेह में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना की बात की है, तो ये क्वेश्चन अगर आए तो ज़रूर सही कर लीजिएगा। अच्छा, अब पिछले वीडियो में हमने देखा था माना पर्वतीय दर्रा कहाँ है, तो उत्तराखंड में है। लिपुलेख दर्रा कहाँ है, तो उत्तराखंड में है, लिपुलेख दर्रा भी और माना दर्रा भी। रोहतांग दर्रा कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में। रोहतांग दर्रा पूछे या सिपकिला दर्रा पूछे, दोनों हिमाचल प्रदेश में है। और पालघाट कहाँ है, ये केरल में है। आपको याद आ ही रहा होगा पालघाट। पालघाट से दक्षिण में आपको मिलेगा अनाईमुडी, और अनाईमुडी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और ये अन्नामलाई पर्वत पर है। पालघाट के उत्तर में आपको क्या मिलेगा, नीलगिरी पर्वत। नील नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है, डोडा बेटा, जिसकी ऊंचाई कितनी है, छब्बीस सौ सैंतीस मीटर। और जो अभी अनाईमुडी देख रहे थे, अनाईमुडी की ऊंचाई है छब्बीस सौ पंचानवे, सत्ताईस सौ में पाँच कम, ठीक है। और नीलगिरी पर्वत पर ही वहाँ की मूल जनजाति रहती है टोडा जनजाति, जिसका व्यवसाय क्या है, पशुपालन यानी भैंस पालन करना। तो ये सारे फैक्ट थे जो मैंने कलेक्ट कर दिए। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का सर्वाधिक गहराई वाला बंदरगाह है, तो उपलब्ध विकल्प में से पारादीप बंदरगाह जो है सबसे गहराई वाला बंदरगाह है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। बंदरगाह से संबंधित अभी तक जितने हमने प्रश्न देखे हैं उसको मैंने यहाँ कलेक्ट किया है। जैसे एक बार क्वेश्चन पूछा था 2012 वाले में, खुला सागरीय बंदरगाह है तो चेन्नई। खुला सागरीय बंदरगाह कौन है, चेन्नई है। खुला सागरीय बंदरगाह उसको बोलते हैं जहाँ पर पानी का जहाज तट पे आकर के नहीं, तट से दूर मतलब बीच सागर में ही रुकता हो, वहाँ अपनी लंगर व्यवस्था शुरू करता हो।
एक बार क्वेश्चन पूछा था प्राकृतिक बंदरगाह कौन कौन से हैं, तो कोची और विशाखापत्तनम प्राकृतिक बंदरगाह हैं। अच्छा, चेन्नई प्राकृतिक बंदरगाह है कि, है कि नहीं? नहीं, ये मानव निर्मित बंदरगाह है, बंदरगाह है। नेक्स्ट जो है वो कांडला संबंधित एक बार क्वेश्चन में पूछा था, तो उसमें उससे संबंधित फैक्ट ये है, कांडला तो कच्छ गुजरात में ही तो आपको याद ही होगा। जो कार्गो हैंडल्ड की मात्रा की दृष्टि से सबसे ज़्यादा, मतलब सबसे बड़ा जो बंदरगाह है वो कांडला बंदरगाह है। मैं फिर से बोलता हूँ, कार्गो हैंडलिंग की दृष्टि से, मतलब कि सामान आयात निर्यात की दृष्टि से सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? ये कांडला है। तो ये सारे क्वेश्चन को मैंने यहाँ कलेक्ट कर लिया था। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा विशालतम हिमनद है? तो उपलब्ध विकल्प में से सियाचिन जो है वो सबसे विशालतम हिमनद है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित लोहा एवं इस्पात कारखानों में से कौन कच्चे माल क्षेत्र के समीप नहीं है? तो जमशेदपुर कच्चा माल मिल जाता है, राउरकेला वहीं पे कच्चा माल मिल जाता है, दुर्गापुर लौह इस्पात कारखाना ये भी वहीं पर कच्चा माल मिल जाता है, जबकि सेलम जो है, सेलम लोह एवं इस्पात कारखानों के लिए प्रसिद्ध तो है, लेकिन कच्चा माल इसको वहाँ से नहीं मिलता है, इसलिए विकल्प डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, अच्छा थोड़ा सा पढ़ ही लेते हैं इसको। ये सभी कच्चे माल इन तीन क्षेत्रों क्रमशः जमशेदपुर झारखंड, राउरकेला उड़ीसा और दुर्गापुर यानी छत्तीसगढ़ आदि के आसपास उपलब्ध हैं। लौह इस्पात उद्योग कच्चे माल क्षेत्र के समीप हैं, जबकि सलेम जो कि तमिलनाडु में है, इस्पात संयंत्र के पास इन कच्चे माल की उपलब्धता नहीं है, मुख्य रूप से ईंधन के लिए कोयले की। अच्छा, इसका उस उत्तर जो है, उत्तर, ये उत्तर प्रदेश आयोग ने विकल्प सी माना था दुर्गापुर, लेकिन इसका सही आंसर क्या है? डी है। तो ये फैक्ट भी आप देख लीजिए भाई, ये आयोग ने क्या माना और क्या आंसर है। नेक्स्ट क्या है, कर्क रेखा निम्नलिखित में से किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो उपलब्ध विकल्प में से इसका सही जो आंसर है वो है ए, यानी कि गुजरात, छत्तीसगढ़ और झारखंड। मैं आपको एक ट्रिक बता देता हूं तो आपको सारा याद रह जाएगा। देखिए, आपको तो ये फैक्ट पता ही होगा कि कर्क रेखा जो है भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है, लेकिन एक ट्रिक है, मित्र गमछा झार ऑन वेस्ट बंगाल। गमछा आपको पता ही है, तौलिया जैसा गमछा होता है ना, बंगाल में गमछा प्रसिद्ध होता है, बंगाल और बिहार में। तो मित्र गमछा झार ऑन वेस्ट बंगाल कैसे है इस ट्रिक का मतलब? मी से मिजोरम, त्र से त्रिपुरा, ग से गुजरात, म से मध्य प्रदेश, छ से छत्तीसगढ़ और झार झ से झारखंड, झारखंड और आर से राजस्थान और ऑन वेस्ट बंगाल मतलब कि वेस्ट बंगाल। तो ये आठों राज्य है। मित्र गमछा झार ऑन वेस्ट बंगाल। एक बार लिख करके और सारे जो एक एक लेटर है ना, मी से त्र से, उसके ऊपर लिख लीजिए, आपको हमेशा के लिए याद रहेगा। तो ये क्वेश्चन कभी गलत नहीं होगा। और आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित पहाड़ी जातियों का पश्चिम से पूर्व सही क्रम पहचानिए। तो पहाड़ी राज्यों, पहाड़ी राज्यों का जो सही क्रम है वो गारो, खासी, जयंतिया, नागा, ये विकल्प सी सही इसका आंसर है। और बोल रहा है कि पश्चिम से पूर्व की ओर दिखना था। तो जब आप मैप देखेंगे, भारत का मैप, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का, नॉर्थ ईस्ट इंडिया का मैप, तो आपको सबसे पहले गारो मतलब पश्चिम से पूरब दिशा की ओर जब देखेंगे तब, तो यानी कि इधर अरुणाचल प्रदेश से होते हुए आप उधर म्यांमार की साइड देखेंगे तब, तो पहले आपको गारो मिलेगा, खासी मिलेगा, जयंतिया मिलेगा, नागा मिलेगा। गारो से याद आया, गारो पहाड़ी पर गारो जनजाति भी रहती है, तो ये पिछले बार आ चुका है पिछले वीडियो में।
नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा नहीं, इसमें तो वही सारी बातें हैं। निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? तो जो सही सुमेलित युग्म है वो है विकल्प ए, यानी कि मतलब दो, तीन और चार ये सही सुमेलित है। इडुक्की तापीय शक्ति गृह है, नहीं नहीं ये एक नंबर गलत है, दूसरा तीसरा चौथा सही है। तो इडुक्की तापीय शक्ति गृह नहीं है, सही वाला हमें चुनना है। सावरीगिरी जल विद्युत परियोजना से संबंधित है, घाट प्रवाह सिंचाई परियोजना से संबंधित है, रामगंगा बहुउद्देशीय जल ये परियोजना से संबंधित है। तो दो तीन चार जो है ये सही है, जबकि इडुक्की वाला गलत है। थोड़ा सा व्याख्या देखते हैं। इडुक्की ताप विद्युत केंद्र नहीं बल्कि जल विद्युत परियोजना है, और यहाँ इसके सामने लिखा हुआ ताप शक्ति गृह, इसलिए गलत हो गया है वो। नेक्स्ट, अच्छा इसको पढ़ ही देते हैं। और जो केरल के इडुक्की जिले में पेरियार नदी पर अवस्थित है, कौन? इडुक्की ताप विद्युत केंद्र। सबरीगिरी जल विद्युत परियोजना केरल राज्य में अवस्थित है। घाट प्रवाह सिंचाई परियोजना और रामगंगा बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, ये मतलब सही था एक तरीके से। नेक्स्ट, सूची एक और सूची दो को मिलान करना है। एक साइड जलप्रपात दिया हुआ है, दूसरे साइड नदी है, तो सिर्फ सही चुनना। अच्छा नहीं, एक जो किसी का किसी भी हो, जैसे दूध सागर जलप्रपात कहाँ है? मांडवी नदी पर। ना, मांडवी नदी ये गोवा में मिलेगा आपको, तो दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर है। डुडुमा जलप्रपात ये मक्ष कुंड में है, और गोकाक जलप्रपात ये घाट प्रवाह नदी पर मिल जाएगा, जबकि जोग जलप्रपात ये शरावती नदी पर मिल जाएगा। तो विकल्प ए इसका सही आंसर है। मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूँ राज्य के साथ। दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर कर्नाटक एवं गोवा की सीमा पर मिलेगा। डुडुमा जलप्रपात ये मुख मक्षकुंड कोरापुट उड़ीसा में मिलेगा। गोकाक जलप्रपात घाट प्रवाह नदी बेलगाम कर्नाटक में मिलेगा, और जोग जलप्रपात शरावती नदी पर कर्नाटका में मिलेगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, इस साल में ना भारत के भूगोल से क्वेश्चन मतलब कि मात्रा ज़्यादा है थोड़ा। निम्नलिखित शैल क्रमों में से कौन भारत का 90 प्रतिशत से अधिक कोयला प्रदान करता है? तो गोंडवाना क्रम का जो शैल है वो 90 प्रतिशत अधिक कोयला प्रदान करता है भारत में। तो विकल्प डी इसका सही आंसर है। और गोंडवाना, अभी एक क्वेश्चन आया था कि सबसे नवीनतम पर ये चट्टान कौन सा है, तो गोंडवाना ही सबसे नवीनतम चट्टान है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखते हैं। फिर से सूची एक को दो से मिलाना, एक साइड क्षेत्र है, दूसरे साइड उसकी स्थानांतरित खेती के बारे में बता रहा है। तो पश्चिमी घाट में जो स्थानांतरित खेती होती है उसे कुमारी कहते हैं। दक्षिण पूर्वी राजस्थान में जो स्थानांतरित खेती होती है उसे बलतरे कहते हैं। और उत्तर पूर्वी भारत में जो स्थानांतरित खेती होता है उसको झूम या झूम कृषि कहते हैं। और मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ में जो स्थानांतरित खेती होता है उसको डाहिया कृषि कहते हैं। तो यही सारी है, इस हिसाब से विकल्प ए इसका सही आंसर हो जाता है। और मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूँ जिससे रिपीट हो जाएगा। तो पश्चिमी घाट में जो स्थानांतरित खेती होती है उसको बोलते हैं कुमारी। दक्षिण पूर्वी राजस्थान में जो होता है उसे बालतरे बोलते हैं। और उत्तर पूर्वी भारत में जो स्थानांतरित खेती होती है झूम कृषि बोलते हैं। और मध्य प्रदेश तथा छत्तीसगढ़ में जो होता है उसको डाहिया कृषि बोलते हैं। फिर से सूची एक को दो से मिलाना है, एक साइड है एल्यूमिनियम कंपनी और दूसरे साइड है स्थिति। तो देखिए बालको एल्यूमिनियम कंपनी आपको कोरबा में मिलेगा, हिंडाल्को एल्यूमिनियम कंपनी आपको रेणुकूट में मिलेगा, एल्यूमिनी इंडियन एल्यूमिनियम कंपनी हीराकुंड में मिलेगा और नालको एल्यूमिनियम कंपनी ये कोरापुट में मिलेगा। विकल्प बी तो इसका आंसर है, लेकिन एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। बालको एल्यूमिनियम कंपनी कोरबा छत्तीसगढ़ में मिलेगा, हिंडाल्को एल्यूमिनियम कंपनी रेणुकूट उत्तर प्रदेश में ही मिलेगा। तो हिंडाल्को वाला तो कम से कम याद रखिएगा क्योंकि उत्तर प्रदेश का मामला है ये। इंडियन एल्यूमिनियम कंपनी हीराकुड उड़ीसा में मिलेगा और नालको एल्यूमिनियम कंपनी ये कोरापुट उड़ीसा में मिलेगा। तो ये 2017 का भी प्रश्न समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा, क्या सुधार की संभावना है, कमेंट जरूर कीजिए। आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, बस कारण जरूर बताइए ताकि मैं और योगदान दे सकूं अपना आपकी तैयारी में, ठीक है। और मैं बार बार क्या बोलूँ कि शेयर कीजिए, सब्सक्राइबर बढ़ाइए। Thank you आपको। नमस्कार दोस्तों, तो भारत के भूगोल से संबंधित जो विगत वर्षों में यूपीपीसीएस में प्रश्न आए हुए हैं उसका हम विश्लेषण और अवलोकन कर रहे थे। इस कड़ी में हमने 2012 से लेकर 2017 तक के सभी प्रश्नों को हमने देखा और इस वीडियो में 2018 के प्रश्न देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है? तो देखिए, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात तो है, लेकिन इसके आंसर में विवाद है। क्या विवाद है, मैं पढ़ता हूं पहले, फिर आंसर बताता हूं। लिखा हुआ है, विश्व जलप्रपात डेटाबेस की वर्तमान स्थिति के अनुसार भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात नोहकालिकाई प्रपात है और ये नोहकालिकाई प्रपात मेघालय राज्य में है। अनेक आधिकारिक भारतीय स्रोतों में अभी भी भारत का सर्वाधिक ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल प्रदर्शित है, यानी दिखाया गया है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने इस प्रश्न का उत्तर बी माना है। बी का मतलब कुंचिकल माना है, ठीक है। लेकिन जो वैश्विक एविडेंस हैं, ग्लोबल एविडेंस, डेटाबेस एविडेंस है, उसके हिसाब से नोहकालिकाई जलप्रपात जो मेघालय राज्य में है, यही भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, ठीक है। तो ये दोनों की जानकारी रखनी चाहिए। अगर ये दोनों ऑप्शन में रहेगा तो, तो कुंचिकल ही टिक लगाइएगा, क्योंकि भाई आयोग ने यही माना है अभी भी। लेकिन अगर कुंचिकल नहीं रहेगा विकल्प में तो नोहकालिकाई जलप्रपात याद रखना है, तो इसी को टिक लगाना है। तो आंसर मिल गया उसका। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में कौन सही नहीं है? तो देख लेते हैं जो सही है पहले कथन। काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेगुर कहा जाता है, एकदम सही है। क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी होती है। तो देखिए, ये नया थोड़ा सा लाइन मिला है कि क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी होती है। तो ये क्रेब्स के अनुसार स्टेटमेंट है, ये नया स्टेटमेंट मिला है। काली मिट्टी में आर्द्रता यानी कि नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है, बिल्कुल सही बात है, नमी धारण करने की उच्च क्षमता होती है। इसी के कारण जब सूखता है ये काली मिट्टी तो बीच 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 में दरार पड़ जाता है और इसके बाद इसको कहते हैं कि स्वतः जुताई वाली मिट्टी है, यानी खुद से इसका प्लगिंग हो गया है। तो ये कथन भी सही है। नेक्स्ट लिखा हुआ है, काली मिट्टी हिमालय क्षेत्र में पाई जाती है। तो आपको भी समझ में आ ही रहा होगा कि शुद्ध रूप से ये गलत बोल रहा है। हिमालय मिट्टी में कैसे पाई जाती है? ये तो दक्कन के पठार और उसके आसपास के राज्यों में पाई जाता है, जैसे कि महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, कर्नाटक हो गया और मध्य प्रदेश हो गया। तो ये गलत है, ठीक है। विकल्प डी इसका सही आंसर है। अच्छा, आपको याद आ रहा होगा, आपने पिछला वाला वीडियो अगर देखा है तो कि काली मिट्टी से संबंधित और भी पूछे गए हैं पिछले वीडियो में प्रश्न, मतलब पिछले साल में प्रश्न पूछे गए हैं।
तो उससे संबंधित जो फैक्ट है मैंने कलेक्ट कर रखा है, मैं जल्दी जल्दी पढ़ देता हूँ। सबसे पहला ये है कि काली मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहते हैं, इसको लावा मिट्टी भी कहते हैं, क्योंकि क्योंकि इसका निर्माण बेसाल्ट लावा के उपक्षय के कारण हुआ है, ठीक है। तीसरा फैक्ट है कि ये दक्कन के पठार वाले राज्यों में पाया जाता है, जैसे महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, मध्य प्रदेश आदि, ठीक है। चौथा फैक्ट है, अच्छा स्वतः जुताई वाला तो मैंने बोल दिया कि काली मिट्टी का काला रंग क्यों होता है, तो टिटनी फेरस मैग्नेटाइट के कारण काली मिट्टी का रंग काला होता है। मैं फिर से बोलता हूँ, काली मिट्टी का काला रंग टिटनी फेरस मैग्नेटाइट के कारण काला होता है, ठीक है। कभी कभी पूछ लेता है कि काली मिट्टी में किस चीज़ की कमी होती है, तो काली मिट्टी में नाइट्रोजन की कमी होती है, पोटास की कमी होती है और ह्यूमस की कमी होती है। फिर से बोल दूं, नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की कमी होती है किसमें, काली मिट्टी में, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट था ये कि कपास के लिए जो विश्व में नाम है वो क्या है, वैश्विक स्तर पर कपास मिट्टी या काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है, तो वैश्विक स्तर पर चर चर्नोजेम के नाम से जाना जाता है। चर्नोजेम, चर्नोजेम बोलें या फिर काली मिट्टी बोले, भारत में बात बराबर है। आपको यूक्रेन, यूएसए और कनाडा के सॉइल मैप में आप देखेंगे तो मिल जाएगा चर्नोजेम मिट्टी। अच्छा, ये काली मिट्टी कपास के लिए बहुत ही अच्छी होती है और कपास से याद आया कि भारत में सबसे ज़्यादा कपास गुजरात राज्य में होता है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट थे। और अच्छा, इसमें काली मिट्टी में लौह लौह का अंश अधिक पाया जाता है, ये भी बात याद रखना है। काली मिट्टी में लौह का अंश यही मतलब ज़्यादा पाया जाता है अन्य मिट्टी की तुलना में। तो ये सारा फैक्ट मैंने रिवीजन कर दिया, एक बार फिर से जल्दी जल्दी बोल देता हूँ। काली मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी बोलते हैं, इसको लावा मिट्टी भी बोलते हैं क्योंकि काली मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण होता है। ये दक्कन के पठार में पाए जाते हैं, जैसे कि महाराष्ट्र, गुजरात और कर्नाटक वाले राज्यों में। इस स्वतः जुताई वाली मिट्टी बोलते हैं, मैंने बोल दिया है। काली मिट्टी का काला रंग टिटनी फेरस मैग्नेटाइट के कारण होता है। काली मिट्टी में लौह अंश की मात्रा अधिक होती है, किंतु नाइट्रोजन, पोटास और ह्यूमस की मात्रा कम होती है। काली मिट्टी को कपासी मिट्टी भी कहते हैं, क्यों? क्योंकि इस कपास के उत्पादन के लिए, कपास की कृषि के लिए काली मिट्टी बहुत ही अच्छी मानी जाती है। और कपास से एक फैक्ट ये भी कि गुजरात में सबसे ज़्यादा कपास होता है भारत के राज्यों में। काली मिट्टी को वैश्विक स्तर पर चेरनोजेम कहते हैं। सॉइल मैप अगर हम वर्ल्ड का देखें तो यूक्रेन, यूएसए और कनाडा में हमें चेरनोजेम मिट्टी मिलेगी, जिसे हम भारत में काली मिट्टी कहते हैं। ठीक है, हो गया। अब नेक्स्ट देखते हैं। मैकमोहन रेखा सीमा रेखा बनाती है, तो देखिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इनडायरेक्टली रूप से रिपीटेड है। तो मैकमोहन रेखा जो है ये किस दो देशों के बीच में रेखा सीमा सी, सीमा रेखा बनाती है, तो ये भारत और चीन के बीच में है मैकमोहन रेखा। आपने पढ़ा ही होगा कि शिमला सम्मेलन 1913 से 14 में हुआ था और उसी समय भारत और चीन के बीच में सीमा विवाद को सुलझाने के लिए सर हेनरी मैकमोहन को मुख्य वार्ताकार के रूप में नियुक्त किया गया था। और उसके बाद जो निर्धारित हुआ जो एक रेखा, उसी को बोलते हैं इन्हीं के नाम पर मैकमोहन रेखा। ठीक है, तो ये तो हो गया, विकल्प ए इसका आंसर है। लेकिन आपको याद आ रहा है कि ये पहले वीडियो में भी आया तो मैंने उस सारे फैक्ट को कलेक्ट कर रखे हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट मैं यहाँ पढ़ देता हूँ सिर्फ। अगर पूछे कि भारत एवं पाकिस्तान के बीच कौन सी सीमा रेखा निर्धारित करता है तो रेड क्लिफ लाइन। ठीक है, फिर उसके बाद आता है अड़तीसवीं समानांतर रेखा किन दो देशों के बीच सीमा रेखा बनाती है? तो नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया। उनचासवीं समानांतर रेखा कौन दो देशों के बीच में सीमा रेखा बनाती है? तो यूएसए और कनाडा। तो अड़तीसवीं नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, उनचासवीं यानी कि फोर्टी नाइन्थ यूएसए और कनाडा के बीच में, ठीक है। एक दो फैक्ट एक्स्ट्रा मैंने यहाँ पर ऐड कर रखे हैं, जैसे हिंडनबर्ग लाइन जर्मनी और पोलैंड के बीच में आपको मिलेगा। मैनहिम रेखा जो है, मैनहिम रेखा ये यूएसएसआर और फिनलैंड के बीच में आपको मिलेगा, ठीक है। एक और है जो महत्वपूर्ण है, कई टेस्ट सीरीज में मैंने ये देखे थे, तो इसका नाम क्या है? मैगी नॉट रेखा। वो मैगी खाने वाला जो है ना, वही मैगी नॉट रेखा फ्रांस और जर्मनी के बीच में है, ठीक है। फ्रांस और जर्मनी के बीच में मैगी नॉट रेखा। तो ये सब मैंने फिर से रिपीट यहाँ पर रिवीजन कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मृदा से संबंधित है? तो उपलब्ध विकल्प जो है उसके हिसाब से एडेफिक जो है वो मृदा से संबंधित है, विकल्प ए इसका सही आंसर है। क्या होता है एडेफिक में? तो मृदा की संरचना एवं उसके संघटकों को एडेफिक कहा जाता है। मतलब किन किन चीज़ों से मृदा बना हुआ है तो वो एडेफिक उसको कहा जाता है। यह ग्रीक शब्द है जो इडाफोस से बना हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? तो आपको तो पता ही होगा कि भारत के बारे में अगर पूछे कि तटरेखा किसकी लंबी है तो गुजरात की सबसे लंबी है, ठीक है। और विश्व स्तर पर पूछे कि सबसे तट, लंबी तटरेखा किसकी है तो कनाडा की सबसे लंबी तटरेखा है। तो यह आपने पढ़ा है, मैंने सिर्फ रिवाइज करा दिया, आपको पुनः स्मरण कराया है। अच्छा, जब गुजरात से याद आया, हमने इतने क्वेश्चन गुजरात से संबंधित सॉल्व किए हैं, तो गुजरात के मैप में सफ़र में हमने लखपाल देखा था। क्या था लखपाल? कच्छ के पास लखपाल ध्वस्त नगर यानी घोष नगर के रूप में क्वेश्चन बना था इस पर लखपाल के बारे में। हमने एक देखा था हमीरसर झील। कहाँ था हमीरसर झील? याद आ रहा होगा आपको, मैंने कहा था कि भुज नाम की अजय देवगन की एक पिक्चर आई है, तो भुज के पास ही आपको हमीरसर झील मिलेगा, हमीरसर लेक, ठीक है। फिर हमने एक क्वेश्चन देखा था मेहसाना और कलोल के बारे में। किस चीज़ के लिए देखा था? मेहसाना और कलोल दरअसल गुजरात में तेल शोधनशाला के रूप में जाना जाता है। तो ये फैक्ट यहाँ से थोड़ा सा रिकलेक्ट किया था मैंने। नेक्स्ट, अब है विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर, वेंकटेश्वर मतलब तिरुपति। तो विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर या तिरुपति का मंदिर निम्नलिखित पहाड़ियों में किसमें अवस्थित है? तो ये दरअसल लास्ट क्वेश्चन नहीं, तो अब इसके बारे में भी थोड़ा विवाद है, क्या है मैं थोड़ा पढ़ता हूँ इसका। भगवान वेंकटेश्वर का मंदिर आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के तिरुपति में स्थित है। यह मंदिर शेषाचलम पर्वत श्रेणी में स्थित है। अब देखिए शेषाचलम कहीं ऑप्शन में है ही नहीं। ज्ञातव्य है कि सेवराय पहाड़ियाँ तमिलनाडु के सलेम में, जवादी पहाड़ियाँ वेल्लोर एवं तिरुवन्नमलाई जिला में और तमिलनाडु में तथा बिलीगिरिरंगा पहाड़ी कर्नाटक में स्थित है, जबकि मल्ला मल्ला नाम की कोई पहाड़ी अस्तित्व में नहीं है। उत्तर प्रदेश आयोग ने इसको मूल्यांकन से बाहर कर दिया था। देखिए यहाँ पर ऑप्शन ही गलत बनाया, मल्ला मल्ला कहीं है, मल्ला मल्ला अन्ना मलाई भले है लेकिन ये मल्ला मल्ला कहीं नहीं है, इसीलिए गलत है। तो ये क्वेश्चन तो बाहर हो गया मूल्यांकन से। नेक्स्ट, राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल निम्नलिखित में से किसका विस्तार है? तो ये प्लेस्टोसीन एवं अभिनव जमाव का विस्तार है, इसलिए विकल्प सी इसका सही आंसर है। अच्छा, आपको याद आ रहा होगा, एक साल क्वेश्चन पूछा था कि विश्व में कौन सा ऐसा मरुस्थल है जिसमें जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है, पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज़्यादा है, तो हमने उसका आंसर क्या लगाया था? थार मरुस्थल। विश्व में अगर सबसे बड़ा मरुस्थल पूछे तो सहारा मरुस्थल, विश्व में सबसे ज़्यादा घनी आबादी वाला मरुस्थल पूछे तो थार मरुस्थल, जो कि भारत और पाकिस्तान के क्षेत्रों में विस्तृत है। ठीक है, कहते हैं कि थार मरुस्थल ही ऐसा है जहां एक किलोमीटर में औसतन तैंतालीस लोग रहते हैं, जबकि दुनिया के अन्य मरुस्थल के बारे में हम डेटा फैक्ट पर बात करें तो सात लोग मैक्सिमम सात के आसपास ही रहते हैं एक किलोमीटर स्क्वायर में। अच्छा, नेक्स्ट क्या है? भारत की निम्नलिखित नदियों में कौन पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? तो देखिए, इसका सही आंसर है विकल्प बी, क्योंकि ताप्ती या तापी नदी जिसको बोलते हैं वो नहीं निकलती है। तो तापी नदी का उद्गम स्थान क्या है? तो मुल्तई नगर जो बैतूल जिला है मध्य प्रदेश का, वहाँ से तापी या ताप्ती नदी निकलती है। ठीक है, तो विकल्प बी इसका सही आंसर हो गया। अब इसके विकल्प में लिखा हुआ है गोदावरी और कावेरी, तो मुझे लगा इसके बारे में बात तो पहले वीडियो में कर ही लिए हैं, तो फैक्ट रिकलेक्ट कर लेते हैं, तो मैंने कर लिया है। देखिए, कावेरी के बारे में सबसे महत्वपूर्ण बात, मतलब पाँच छः फैक्ट है इसके बारे में, बोल देता हूँ, उस वीडियो में बोला था। कावेरी नदी जब आप देखेंगे मैप पर, अच्छा पहले तो मैं बता देता हूँ, कावेरी नदी को दक्षिण की, दक्षिण भारत की गंगा कहते हैं, तो आपको भी याद होगा, मैंने पुनः स्मरण कराया। कावेरी नदी जब देखेंगे तो आपको कावेरी फॉल मिलेगा, और कावेरी नदी का उद्गम स्थान ब्रह्मगिरी है, जो कुर्ग जिला कर्नाटक है, वहीं से ये कावेरी नदी निकलती है। कावेरी नदी के लिए दो चीज़ के लिए और जाना जाता है, एक श्रीरंगपट्टनम द्वीप और शिव समुद्रम फॉल और शिव समुद्रम द्वीप के लिए भी जाना जाता है ये। ठीक है, आपके लिए क्वेश्चन है, कावेरी नदी जब मैप पे आप उस पर पेन चलाइएगा एटलस वाले में, तो देखिएगा कौन कौन से शहर है कावेरी नदी पर, क्योंकि शहर पर भी क्वेश्चन पूछता है, तो ये थोड़ा सा होमवर्क जैसा हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा निम्नलिखित प्रमुख फलों में किसमें, किस की किस्में हैं? तो ये अंगूर की किस्में हैं। कौन? सुल्ताना, गुलाबी, काली चंपा, ये सब सारी किस्म हैं, मतलब कि प्रजाति है। कौन से फलों की? अंगूर की प्रजाति है। वही व्याख्या में लिखा हुआ है गुलाबी, काली चंपा, सुल्ताना, अनावे, शाही, ये सब सारे अंगूर की प्रजातियां हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित राज्यों में कौन इलायची एवं काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इस पूछने वाली बात है, इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक सत्तर परसेंट भारत का इलायची और काली मिर्च अकेले केरल उत्पादित करता है। अच्छा, एक ऐसा ही क्वेश्चन आया था ना जिसमें पूछा था कि सबसे ज़्यादा, मतलब भारत का सत्तर परसेंट कॉफ़ी कौन सा राज्य उत्पादित करता है, तो आपको आंसर याद आ रहा है ना, कर्नाटका। कर्नाटक जो है सब सत्तर परसेंट भारत का कॉफ़ी अकेले उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, सूची एक को दो से मिलाना है।
एक साइड राज्य है और दूसरे साइड उसकी सबसे ऊंची चोटी है। तो देखिए ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है एक तरीके से। केरल की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? अनाईमुड़ी है, आपको पता ही है। अब केरल की ये सबसे ऊंची चोटी नहीं है, ये दरअसल दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है और इसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है, यानी twenty six hundred ninety five metre है इसकी ऊंचाई, सत्ताईस सौ में पाँच कम, ठीक है। नागालैंड की सबसे ऊंची चोटी सारामती है, उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है और तमिलनाडु की सबसे ऊंची चोटी, ये भी आपको पता होगा, डोडा बेटा। डोडा बेटा कौन से पर्वत पर है? नीलगिरी पर्वत पर। और जब नीलगिरी पर्वत की हम बात कर रहे हैं तो हमें टोडा जनजाति याद आनी चाहिए, जिसका मुख्य व्यवसाय पशुपालन है, ये भैंस पालन करते हैं, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और हमने पढ़ा था, नीलगिरी पर्वत और अन्नामलाई पर्वत, जिस पर अनाईमुड़ी चोटी है, दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, इन दोनों के बीच में एक घाट है, क्या नाम है उसका? पाल घाट है। अच्छा, तो ये सारे फैक्ट्स हो गए एक तरीके से रिवीजन। अब एक बार फिर से पढ़ देता हूँ, थोड़ा सा और से रिवीजन। केरल में अनाईमुड़ी सबसे ऊंची चोटी है, नागालैंड में सबसे ऊंची चोटी सारामती है और उत्तराखंड में सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है और तमिलनाडु में सबसे ऊंची चोटी दोदा बेटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित भारतीय, अच्छा दोदा बेटा की ऊंचाई कितनी है? चलिए मैं बता देता हूँ, छब्बीस सौ, वैसे मैप में लिखा हुआ है छब्बीस सौ, ये छत्तीस मीटर, कहीं कहीं पर मैंने छब्बीस सौ सैंतीस मीटर भी देखा है, तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना है। Twenty six hundred thirty seven, thirty six ऐसे ही कहीं कहीं पर है। जब अपडेटेड मैप आया है उसमें तो थर्टी सेवन है शायद। नेक्स्ट में लिखा हुआ है, निम्नलिखित भारतीय मौसम मुख्यालयों को उनकी स्थापना के कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से अपने सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए ये ना एक जगह रहा नहीं है भारतीय मौसम विभाग का मुख्यालय, इधर से उधर, उधर से उधर नाचता रहा है। देखिए कैसे कैसे है। वैसे तो भारतीय मौसम विभाग की स्थापना जो हुई है 1875 में हुई है। अच्छा, 1875 से याद आया आपको, इकोनॉमिक्स में आपने टेस्ट सीरीज में पढ़ा होगा कि द, ये एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज जो है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, उसकी भी स्थापना 1875 में हुई थी, ठीक है। एक फैक्ट ये है। 1875 में और क्या-क्या घटनाक्रम हुए हैं? दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना भी 1875 में ही की थी। और भी कुछ हुआ है, बहुत सारी चीज़ें हुई है, अब आप सर्च कीजिए इस तरह से। देखिए तो मुख्यालय इसका 1875 में जब स्थापना हुआ था भारतीय मौसम विभाग की, तो मुख्यालय इसका कलकत्ता था, लेकिन 1905 में इसका मुख्यालय बदल करके कहाँ आ गया? शिमला में आ गया, ठीक है। वर्ष 1928 में फिर इस, इसको पुणे में स्थानांतरित कर दिया गया और 1944 में फाइनली ये दिल्ली में आया है। तो आज़ादी से पहले ये स्थानांतरण हुआ है, और आज़ादी के पहले जो लास्ट में जो 1944 में दिल्ली में हुआ है, आज तक दिल्ली में ही है, ठीक है। तो ध्यान रखना ये। बस इतना ही था, समाप्त हो गया। दो साल का और बचा, मैं जल्दी जल्दी देखता हूँ इसको और फिर आज के दिन में ही अपलोड करने का पूरी प्रयास करूँगा, ठीक है। तो वीडियो अच्छा लगा <laughs> नहीं कुछ बोलूँगा, आपका समय ज़ाया नहीं करूँगा, आप समझदार हैं। Thank.
नमस्कार दोस्तों, तो भारत के भूगोल से संबंधित प्रश्नों को हम देख रहे थे और 2012 से 2018 तक सभी प्रश्नों को हमने देख लिया है। इस वीडियो में 2019 और 2020 का प्रश्न है, तो ये लास्ट वीडियो होगा। तो पहला जो क्वेश्चन है वो सूची एक को दो से मिलाने वाला है। एक साइड कोयला क्षेत्र दिया हुआ है, दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो तालचेर कोयला क्षेत्र जो है ये महानदी घाटी में है और कर्णपुरा कोयला क्षेत्र की अवस्थिति दामोदर घाटी में है। सिंगरौली कोयला क्षेत्र की अवस्थिति सोन घाटी में है, जबकि सिंगरेनी, सिंगरेनी दरअसल तेलंगाना में है, सिंगरेनी कोयला क्षेत्र की अवस्थिति गोदावरी घाटी में है। तो यही इसका आंसर है। कंफ्यूजन यहाँ पर सिंगरौली और सिंगरेनी में हो सकता है, तो देखिए एक बार और देखते हैं थोड़ा अच्छे से। तालचेर कोयला क्षेत्र जो है वो उड़ीसा राज्य में है और ये महानदी घाटी में है। कर्णपुरा कोयला क्षेत्र जो है ये झारखंड में है और दामोदर घाटी में है। सिंगरौली कोयला क्षेत्र जो है ये दरअसल मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश और जो उत्तर प्रदेश का सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है उसमें भी विस्तारित है सिंगरौली कोयला क्षेत्र, तो ये सोन घाटी में है। और सिंगरेनी जो कि तेलंगाना में है ये गोदावरी घाटी में है। अच्छा, सोनभद्र से याद आया, सोनभद्र उत्तर प्रदेश का ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जिससे चार राज्यों की सीमा टच करती है। एक का नाम मैं बताता हूँ छत्तीसगढ़, और तीन का नाम का पहला लेटर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक चोटी भारत में अवस्थित नहीं है? तो देखिए एक क्या, इसमें दो दो चोटी ऐसी है जो भारत में अवस्थित उसकी नहीं है। एक है गुरला मंधाता और नामचा बरवा। तो इसका आंसर दोनों देखिए दिया हुआ ए और बी। जबकि कामेट और नंगा पर्वत जो है तो ये भारत में अवस्थित है। नंगा पर्वत तो आपने मैप में देखा ही होगा, ये जम्मू एंड कश्मीर का पीओके वाला जो पार्ट है, जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर है, उसमें नंगा पर्वत आता है। तो ये भारत में अवस्थिति है इसकी भारत सरकार के अनुसार। और कामेट जो है ये आपको उत्तराखंड के गढ़वाल जिले में मिल जाएगा कामेट चोटी। तो ये दोनों भारत में है। जबकि ये गुरला मंधाता जो है ये पश्चिमी तिब्बत में है और नामचा बरवा जो है ये नामचा बरवा दरअसल ये पूर्वी तिब्बत में आपको मिलता है। हालांकि अरुणाचल प्रदेश से लगा हुआ है लेकिन ये पूर्वी तिब्बत का पार्ट है। तो वही चीज़ इसमें व्याख्या में लिखा हुआ है। देखिए लिखा गुरला मंधाता पर्वत शिखर भारत में नहीं बल्कि पश्चिमी तिब्बत में है, है। और नामचा बरवा पर्वत जो चोटी है अरुणाचल की सीमा के निकट दक्षिण पूर्वी तिब्बत में स्थिति है, इसलिए दोनों इसका आंसर होगा। जबकि जो कामेत पर्वत है ये कामेत पर्वत उत्तराखंड के गढ़वाल क्षेत्र में आता है और नंगा पर्वत जम्मू एंड कश्मीर का जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसमें ये आता है। नेक्स्ट क्या है, भारत के उत्तर पश्चिमी मैदान में पश्चिमी विक्षोभ से जाड़े में होने वाली वर्षा की मात्रा क्रमशः कम होती जाती है। तो बिल्कुल ये बात सही है कि पश्चिम से उत्तर की दिशा में, मतलब उधर पंजाब उंजाब से इधर आइए अरुणाचल प्रदेश की दिशा में इमेजिन कीजिए, तो उधर कमती है वर्षा। तो ये किसके बारे में बोल रहा है, पश्चिमी विक्षोभ से जो वर्षा होती है, तो इसलिए पश्चिम से पूरब की ओर कम जाती है, तो ये ध्यान रखना है, विकल्प बीस का सही आंसर है। अच्छा, ये पश्चिमी विक्षोभ कहाँ से उत्पन्न होता है? अगर आपके दिमाग में अफ्रीका और यूरोप का मैप स्मरण आ रहा हो, मतलब याद आ रहा हो आपको, तो मेडिटेरियन सी आपको याद आ रहा होगा, वहीं से ये पश्चिमी विक्षोभ चलती है। देखिए लिखा हुआ पश्चिमी विक्षोभ भूमध्य सागरीय क्षेत्र से उत्पन्न होते हैं। भूमध्य सागरीय क्षेत्र मतलब कि मेडिटेरियन सी, जो कि भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी हिस्सों में जाड़े की वर्षा का कारण बनते हैं। तो जाड़ा मतलब ठंडा में वर्षा होता है उधर पश्चिमी भारत में, तो उत्तर पश्चिमी भारत में जो जाड़े में यानी ठंड में जो बारिश होती है उसका कारण पश्चिमी विक्षोभ होता है, जिसकी उत्पत्ति कहाँ होती है? भूमध्य सागर क्षेत्र में होती है। अच्छा, ये जो वर्षा होता है, अच्छा इसकी ये, ये जो वर्षा होता है रबी फसल के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। तो यही दो फैक्ट थे, बाकी सब ऐसे ही है बात। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में से किस नदी के ऊपरी मार्ग में मीठा जल का तुरंत निचले भाग में खारे जल का प्रवाह मिलता है? तो लूनी नदी अगर आपको याद आ रहा हो, राजस्थान में लूनी नदी अरावली पर्वत से जो निकलती है, तो लूनी नदी का जो ऊपरी जो सब जो जब से जहाँ से निकलता है लूनी नदी, तो उसके 100 किलोमीटर तक आपको मीठा जल मिलेगा। उसके बाद ये खारा जल हो जाता है, लवणीय जल इसमें मतलब बदल जाता है लवणीय जल में। तो इसलिए करके इसी के बारे में ये आंसर है विकल्प बी। अभी देखिए इसमें थोड़ा सा कंसेप्ट वाली बात और है, मैं व्याख्या पढ़ता हूँ। राजस्थान की लूनी नदी का उद्गम अजमेर के निकट अरावली श्रृंखला में स्थित नागा पहाड़ी से होता है। तो पहला फैक्ट तो यहाँ पर यही बन गया कि लूनी नदी कौन से पहाड़ी से निकलती है, तो नागा पहाड़ी से। और ये कौन सी श्रृंखला का हिस्सा है नागा पहाड़ी? अरावली श्रृंखला का। सबसे प्राचीन पहाड़ी है ये श्रृंखला है भारत का, अरावली श्रृंखला। नेक्स्ट, प्रारंभ में इसे सागरमती के नाम से जाना जाता है तथा पुष्कर झील से निकलने वाली इसकी सहायक नदी सरस्वती के इसमें मिलने के बाद यह लूनी कहलाती है। तो लूनी का जो आरंभिक नाम होता है, जो प्रारंभिक नाम होता है, वो दरअसल सागरमती कहलाती है। लेकिन जैसे ही इसमें सरस्वती नदी मिल जाती है पुष्कर झील के पास, तो पुष्कर झील राजस्थान में, तो उसके बाद ये लूनी कहलाती है। ये दूसरा फैक्ट हो गया। तीसरा, अपने प्रवाह मार्ग के ऊपरी भाग में लगभग 100 किलोमीटर तक इसमें मीठा जल पाया जाता है, परंतु बाड़मेर के बलोतरा में पहुंचकर इसका जल लवणीय या खारा हो जाता है। तो यही बात था, इसी से क्वेश्चन बना हुआ था। अच्छा, एक चीज़ और है, देखिए इसका नामकरण पर बात कहा गया है। यह नदी दक्षिण पश्चिम दिशा में बहती हुई कच्छ के रन में विलीन हो जाती है। तो कहाँ विलीन हो जाती है लूनी नदी? कच्छ के रन में। जल के खारेपन के कारण ही इसका लूनी, जिसको राजस्थानी में लूणी कहते हैं, नाम पड़ा है। यह नाम संस्कृत शब्द लवनावती यानी कि साल्ट रिवर से व्युत्पन्न व्युत्पन्न हुआ है, मतलब उससे उत्पन्न हुआ है। नेक्स्ट, मोरीबंद डेल्टा निम्नलिखित में से किस डेल्टा का एक उप विभाग है? तो बंगाल की डेल्टा का एक उप विभाग है मोरीबंद डेल्टा। तो विकल्प सी इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट, मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? तो अगर आपको पहाड़ी वाला पार्ट याद आ रहा है इंडिया का, तो पश्चिम से पूर्व की दिशा की ओर इमेजिन कीजिए, तो सबसे पहले आपको सतपुड़ा मिलेगा। वही सतपुड़ा के घने जंगलों में कविता याद आ रहा होगा आपको स्कूल डेज। सतपुड़ा मिलेगा, फिर महादेव, फिर मैकाल, फिर छोटा नागपुर। छोटा नागपुर से ही दामोदर नदी निकलती है और जिसको बंगाल का अभिशाप कहा जाता था। नेक्स्ट देखते हैं, कथन और कारण है। तो कथन है इसमें भारत में सर्वाधिक सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र हिमालय क्षेत्र में स्थित है, बिल्कुल सही है। सबसे ज़्यादा सघनता वाला भूकंपीय क्षेत्र कहाँ है? हिमालय क्षेत्र में। कारण, हिमालय में कई अनुदैर्ध्य उत्क्रम क्षेत्र अवस्थित है। तो कथन और कारण दोनों स्वतंत्र रूप से सही होने के साथ एक दूसरे की व्याख्या भी करते हैं, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट, ये इसकी व्याख्या दी हुई है। नेक्स्ट है, मणिपुर पहाड़ियों से घिरा इम्फाल बेसिन एक सुंदर उदाहरण है। तो मणिपुर मणिपुर पहाड़ियों से जो घिरा हुआ इम्फाल बेसिन है, ये सरोवरीय मैदान का एक सुंदर उदाहरण है, सरोवर वाला मैदान। तो विकल्प ए इसका सही है। व्याख्या भी पढ़ लेते हैं। लिखा हुआ है, पूर्व में किसी झील के अस्तित्व के कारण तलछट जमाव से निर्मित मैदान सरोवरीय मैदान कहलाता है। तो ये सरोवरीय मैदान की परिभाषा दी हुआ है कि पहले किसी झील के अस्तित्व के कारण तलछट जमाव से निर्मित मैदान, मतलब पहले झील था लेकिन बाद में वो तलछट उसमें जमा हो गया, तो जमाव के कारण वो मैदान में बदल गया, तो उसी को सरोवरीय मैदान कहा जाता है, क्योंकि वो पहले सरोवर था, अब वो उसमें जमाव इतना हो गया इसलिए वो मैदान में बदल गया। कश्मीर घाटी और इम्फाल बेसिन इसके उत्तम उदाहरण है। तो ऐसा नहीं कि इम्फाल बेसिन ही सिर्फ सरोवरीय मैदान के उदाहरण है, कश्मीर का जो घाटी है वो भी दरअसल ये सरोवरीय मैदान का ही उदाहरण है। इसका मतलब पहले वहाँ पर सरोवर होता होगा और कश्मीर घाटी में भी, और फिर गाद जम गया और फिर बराबर समतल हो गया और मैदानी भाग में बदल गया। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा अपने भ्रंश घाटी प्रवाह के लिए प्रसिद्ध है? तो जो उपलब्ध विकल्प है उसके हिसाब से दामोदर नदी जो है वो भ्रंश घाटी प्रवाह के लिए प्रसिद्ध है। तो विकल्प बी इसका आंसर हो गया। दामोदर नदी को ही बंगाल का शोक नदी या अभिशाप नदी भी कहते हैं और ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है और बे ऑफ बंगाल, ये हुगली में मिल करके बे ऑफ बंगाल में जाकर के समाप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट है हिमालय पर्वत श्रेणी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? तो जो कथन सही हैं उसको देख लेते हैं। देखिए पहला ही कथन गलत है। लिखा हुआ मुख्य हिमालय की परतदार चट्टानें जीवाश्महीन है, मतलब जीवाश्म नहीं है, तो ये गलत हो गया क्योंकि परतदार चट्टानों में जीवाश्म होता ही है और हिमालय के परतदार चट्टानों में तो जीवाश्म है ही, तो इसलिए ये गलत हो गया। दूसरा क्या लिखा हुआ है, लघु हिमालय की परतदार चट्टानों में समुद्री जीव जंतुओं के जीवाश्म मिलते हैं, तो ये भी सही है। नेक्स्ट, बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय में मानव सभ्यता के अवशेष मिले हैं, तो ये दूसरा और तीसरा दोनों सही है, इसलिए विकल्प बी इसका सही आंसर है। कैसे ये सही हुआ थोड़ा व्याख्या देख लेते हैं, पता चल जाएगा, छोटा सा व्याख्या है।
लघु हिमालय की परतदार चट्टानों में समुद्री जीव जंतुओं के जीवाश्म मिलते हैं, ये बात सही है। बाह्य हिमालय या शिवालिक हिमालय में स्थित बुर्जहोम एवं गुफकराल में मानव सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। तो बुर्जहोम तो आपको याद आ ही रहा होगा कि इससे क्या प्राप्त हुए हैं, क्या प्राप्त हुए हैं इतिहास से कनेक्ट करके जरा बताइए तो कमेंट बॉक्स में, बुर्जहोम से क्या प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट, ये 2019 का समाप्त हो गया। अब 2020 वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं और ये लास्ट है। तो भारत का भूगोल 2020 का जो प्रश्न है सबसे पहला, ये निम्नलिखित जनजातियों में से कौन सा भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मूल निवासी नहीं है? तो जो नहीं है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की वो है रेंगमा, क्योंकि रेंगमा जनजाति दरअसल असम और नागालैंड में आपको मिलेगा, तो इसलिए विकल्प इसका सही आंसर है। यानी कि अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की जो जनजाति है वो हालचू, ओंजे और सोमपेन, ये तीनों जनजाति अंडमान निकोबार की है। फिर से बोलता हूँ, हालचू, ओंजे और सोमपेन, ठीक है। जनजाति से हर साल क्वेश्चन पूछ रहा है, तो मैं देखता हूँ एक मैपिंग करके सारे जो राज्यों की जनजातियाँ हैं उसको मैं एक वीडियो पाँच सात मिनट का मैं अपलोड करने की कोशिश करूँगा, और आज ही कोशिश करूँगा। अगर आज कर दिया तो ठीक है, नहीं तो नहीं करूँगा। देखिए, अब अंडमान निकोबार से संबंधित आ, कुछ फैक्ट आपको भी याद आ रहे होंगे। टेन डिग्री चैनल याद आ रहा है? टेन डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार को अलग करते हैं। और क्या फैक्ट याद आ रहा है आपको? पोर्ट ब्लेयर याद आ रहा है? पोर्ट ब्लेयर कौन से पे, को, किस द्वीप पर है? अंडमान के, अंडमान निकोबार के कौन से द्वीप पर है? अच्छा, डक्कन पासेज याद आ रहा होगा, तो डक्कन पास के ऊपर में जो द्वीप है उसका नाम आपको बताने हैं, उसी पर है पोर्ट ब्लेयर। और डक्कन पास के पैसेज के नीचे में जो है वो है शायद लिटिल अंडमान है क्या? अच्छा, एक कोको स्ट्रेट आपको याद आ रहा होगा, कोको आइलैंड और उत्तरी अंडमान को अलग करता है, कोको आइलैंड पर म्यांमार का अधिकार है। अच्छा, और क्या याद आ रहा है? सिक्स डिग्री चैनल याद आ रहा है? सिक्स डिग्री चैनल दरअसल जो साउथ निकोबार है, निकोबार वाला, निको, ग्रेट निकोबारी, ग्रेट निकोबारी को सुमात्रा द्वीप से, इंडोनेशिया के सुमात्रा द्वीप से अलग करता है छः डिग्री चैनल, ठीक है। और इसी पर भारत का दक्षिणतम बिंदु जिसको इंदिरा पॉइंट कहते हैं वही है। तो ये सब सारे, अच्छा, एक एशिया का एक सक्रिय, एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी भी है, उसका क्या नाम है? तो वो भी एक फैक्ट आपको याद आने चाहिए। मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किए हैं बार बार, तो आपने अगर नहीं देखा है पिछले वाला वीडियो तो ज़रूर देख लीजिए, चाहे बढ़ा बढ़ा के ही देख लीजिए, देख लीजिए। उसमें और ज़्यादा विश्लेषण किया गया है, एक के साथ साथ चार चार पाँच पाँच फैक्ट का विश्लेषण किया गया है। इसमें तो सिर्फ मतलब जो जो जल्दी जल्दी याद आ रहा है वो बता दे रहा हूँ। नेक्स्ट देखते हैं। अच्छा, ये जनजाति याद रहेगा ना, निकोबार और द्वीप समूह का, हालचू, ओंजे और सोमपेन, तो याद रखना इसको। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी हिमालय पार यानी ट्रांस हिमालय नदी है?
तो ट्रांस हिमालय नदी जो है वो सतलज नदी है, विकल्प बीस का सही आंसर है। सतलज से संबंधित भी पाँच छः फैक्ट मैंने किसी वीडियो में चर्चा किया है, किसी का एक से अधिक वीडियो में चर्चा किया है, तो विकल्प बीस का सही आंसर है। अच्छा, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं व्याख्या। सतलज नदी हिमालय पार यानी ट्रांस हिमालय नदी, एक तरीके से ट्रांस हिमालय नदी है। सतलज नदी का उद्गम तिब्बत में कैलाश पर्वत एवं मानसरोवर झील के निकट राकस ताल या राक्षस ताल झील से है। तो ये बात तो आपको याद आ ही रहा होगा क्योंकि पिछले वीडियो में बात की गई है। यह हिमालय की श्रेणियों को काट कर गहरे गॉर्ज का निर्माण करती है। अच्छा, हमने एक फैक्ट ये भी बात किया था कि ये लगातार तीन बार काटती है हिमालय की श्रेणियों को, एकमात्र ऐसा नदी है, तो ये भी एक फैक्ट है। नेक्स्ट देखिए, फिर से जनजाति और अवस्थिति आ गया। मैं कोशिश करता हूँ ज़रूर अपलोड करने का, क्योंकि इससे एक तरह से एकदम हॉट जोन है ये जनजाति वाला। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो जनजाति और अवस्थिति। तो देखिए जो जो सही सही है पहले उसको पढ़ लेते हैं। अंगामी जनजाति ये नागालैंड में मिलेगी। अच्छा, नागालैंड की अभी एक और जनजाति थी, क्या नाम था उसका भी? हाँ, रेंगमा जनजाति। तो ये भी याद रखिएगा, रेंगमा जनजाति और अंगामी जनजाति ये दोनों नागालैंड की है। हालांकि रेंगमा जो है असम में भी मिल जाएगी, लेकिन रेंगमा और अंगामी नागालैंड की, ऐसे याद रखना है। बिरहोर तो कई बार पूछ चुका है, लगता है चौथा पांचवा बार लगता है आ रहा है। बिरहोर जनजाति ये झारखंड की है। और नेक्स्ट क्या है, टोडा जनजाति। तो टोडा जनजाति तमिलनाडु की है, ये तो आपको बहुत अच्छे से याद होगा, मैंने कहानी बताया था, अभी फिर बोलूँगा अभी कहानी। खस जनजाति अरुणाचल प्रदेश की नहीं है, तो कहाँ की है खस जनजाति? ये उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में मिलेगा खस जनजाति, ठीक है। अच्छा, टोडा के बारे में पुनः स्मरण कराता हूँ आपको। आपको याद है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी, याद तो आ ही गया होगा, अनामुडी, जिसकी ऊंचाई कितनी है? छब्बीस सौ पंचानवे किलोमीटर है, मतलब किलोमीटर बोल रहा हूँ, मीटर है, मैं फिर से बोल देता हूँ, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है, इंग्लिश में बोलता हूँ two thousand six hundred ninety five metre है, ठीक है। अच्छा, यानी कि सत्ताईस सौ में पाँच कम, ये मीटर वाली बातें हैं। तो अन्नामलाई पर्वत पर दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी अनामुडी है, ठीक है। और अन्नामलाई की भी सबसे ऊंची चोटी हो गई है दक्षिण भारत की जब हुई तो। जब उत्तर में देखेंगे तो आपको, यानी कि अन्नामलाई पर्वत के उत्तर में तो आपको पालघाट मिलेगा, और पालघाट के फिर आगे और बढ़ेंगे मैप में तो आपको मिलेगा नीलगिरी पर्वत। नीलगिरी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी जो है वो डोडा बेटा है, जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है, यानी कि two thousand six hundred thirty seven, thirty seven metre. कहीं कहीं पर two thousand six hundred thirty six भी दिया हुआ है, यानी कि छब्बीस सौ छत्तीस भी दिया हुआ है कि पुराने वाले एटलस मैप में, तो कंफ्यूज नहीं होना है। अब देखिए, इसी नीलगिरी पर्वत की जो मूल जनजाति है वो टोडा जनजाति है, जिसका मुख्य व्यवसाय है पशुपालन करना, यानी भैंस का पालन करते हैं। तो ये कनेक्शन आपको अच्छे से याद हो गया होगा। अब बार बार ये टोडा का चर्चा रहता है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। नेक्स्ट देखते हैं, सूची एक और सूची दो, तो एक साइड झील है, दूसरे साइड उसकी अवस्थिति है। तो अब देखिए झील से भी क्वेश्चन हर साल आ रहे हैं। ये साला झील कहाँ का है? तो साला झील अरुणाचल प्रदेश का है, ये तो याद ही रहेगा, साला झील अरुणाचल प्रदेश का। नेक्स्ट है बड़खल झील, बड़खल झील हरियाणा का है। एक और हरियाणा का झील था ना, सूरजकुंड झील, याद आ रहा होगा आपको, सूरज, सूरजकुंड, सूरजकुंड लेक, तो ये हरियाणा का है। और बड़खल झील भी हरियाणा का। लोकटक झील ये तो मणिपुर का है। कालीवेली झील ये तमिलनाडु का है। तो ये सही मैच ही था सारा। मैं फिर से एक बार पढ़ देता हूँ। साला झील अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा, बड़खल झील हरियाणा का फरीदाबाद में मिलेगा, और लोकटक झील ये मणिपुर में, और कालीवेली झील ये विल्लुपुरम जिला तमिलनाडु में मिलेगा। नेक्स्ट कथन है, अहमदाबाद भारत में सूती वस्त्र उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र है, नहीं है। क्यों? क्योंकि सूती वस्त्र उद्योग का भारत में सबसे बड़ा केंद्र मुंबई महाराष्ट्र है, ठीक है, मतलब महाराष्ट्र का मुंबई शहर है। तो पहला कथन गलत हो गया। दूसरा क्या लिखा हुआ है, अहमदाबाद भारत के प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्रों में से स्थित है, इसलिए इसे कच्चा माल की कोई समस्या नहीं होती। ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि सबसे ज़्यादा कपास अगर कहीं होता है भारत में तो गुजरात में होता है। तो इसलिए अगर कारण सही है कथन गलत, तो ये कौन सा विकल्प हो जाएगा? विकल्प डी है, ए गलत आर सही। अच्छा, अहमदाबाद कौन से नदी किनारे बसी हुई है? तो ये क्वेश्चन आप बताइएगा। साबरमती आश्रम भी वहीं आसपास में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो मैपिंग कीजिएगा इसमें और बताइएगा कि कौन सा नदी किनारे है। अगर अच्छे से याद है एकदम बिल्कुल, कोई कन्फ्यूजन ही नहीं है, मतलब भूलने की कोई संभावना नहीं, तो मत टाइप कीजिएगा। अगर थोड़ा दिक्कत है तो टाइप करके बताइएगा। यही चीज़ लिखा हुआ है इसमें कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग का सबसे बड़ा केंद्र मुंबई महाराष्ट्र है, उसके बाद अहमदाबाद का स्थान आता है, और अहमदाबाद का भारत के प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्रों में स्थिति होने के कारण इसे कच्चे माल की कोई समस्या नहीं होती है। तो वही सारी बातें हैं और क्या। नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? तो नवीनतम पर्वत श्रेणी हिमाद्री श्रेणी है, जो उपलब्ध विकल्प है उसके हिसाब से। अब प्राचीनतम पूछ देता तब क्या बोलते हैं? प्राचीनतम पर्वत श्रेणी अरावली श्रेणी है, इसके बी वाले ऑप्शन में देखिए लिखा हुआ है। मैं पेन का यूज करूं, देखिए अरावली श्रेणी ये हो गया प्राचीनतम, और हिमाद्री श्रेणी ये हो गया नवीनतम, मतलब नया वाला न्यू, और अरावली हो गया ओल्ड। नेक्स्ट, अच्छा अरावली से याद आया कुछ, एक नदी अभी 2019 वाला में क्वेश्चन आया था, लूनी नदी निकलती है, कौन से पहाड़ी से निकलती है लूनी नदी? अरावली श्रेणी का ही है वो, <laughs> बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और कहाँ जाके खत्म होती है लूनी नदी? ये लूनी नदी खत्म होती है जाके रन ऑफ कच्छ में खत्म होती है, रन ऑफ कच्छ में, ठीक है। अच्छा एक फैक्ट और था, जो जहाँ से प्रारंभ होती है तो उसमें एक सहायक नदी मिलती है, उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, अभी बात किया हूँ अभी मुझे भी नहीं याद आ रहा है। वहीं से जब वो नदी सहायक नदी इसकी मिल जाती है तब वहाँ से ये लूनी कहलाती है। और शुरू के 100 मीटर तक, मीटर या किलोमीटर तक, 100 किलोमीटर तक शायद, या मीटर तक, पता नहीं, देखिए इसमें भी कन्फ्यूजन हो रहा है। ये 100 तक क्या होती है, वो मीठे जल रहती है, बाद में फिर लवण हो जाता है, मतलब कि खारा जल हो जाता है।
तो ये सारे फैक्ट हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो खनिज और उत्खनन शहर शहर है लिखा हुआ, एक साइड खनिज है, एक दूसरे साइड उत्खनन शहर। तो सही जो सुमेलित है उसको देख लेते हैं, जैसे लौह अयस्क बेल्लारी से संबंधित है और बॉक्साइट का उत्खनन ये कटनी से होता है, जबकि जो गलत उसको छोड़ दिया है। अब यहाँ पर व्याख्या पढ़ देते हैं, गलत सही दोनों सही हो जाएगा। कर्नाटक में स्थित बेल्लारी लौह अयस्क के उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है। चित्रदुर्ग में लौह अयस्क एवं मैग्नीज का उत्खनन किया जाता है। भीलवाड़ा जो कि राजस्थान में है, तांबा के लिए उत्खनन के लिए प्रसिद्ध है और राजस्थान में ही मैग्नीज अयस्क का जमाव बांसवाड़ा, उदयपुर, पाली आदि जिलों में है। तो यही सारी चीज़ें। और मध्य प्रदेश में जो कटनी है, वो कटनी जो जगह है वो बॉक्साइट के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। नेक्स्ट है कश्मीर घाटी स्थित है। तो अभी हमने एक पढ़ा था कि कश्मीर घाटी और इम्फाल घाटी ये दरअसल सरोवरीय नदी का सर, सरोवरीय मैदान का उदाहरण है। सरोवरीय मैदान मतलब कि वहाँ पर पहले सरोवर था और बाद में गाद जमा हो गया और मैदानी क्षेत्र में बदल गया। तो ये तो पूर्व फैक्ट है। अब पूछ रहा है कश्मीर घाटी स्थित है, तो पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत की श्रेणियों के बीचों बीच में स्थित है कश्मीर घाटी। तो विकल्प बीस का सही आंसर हो गया। व्याख्या में भी वही लिखा हुआ है, मैं फिर से पढ़ देता हूँ, रिवीजन जैसा ही हो जाएगा। कश्मीर घाटी पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है। कश्मीर घाटी जम्मू एंड कश्मीर में है और पीर पंजाल श्रेणी मध्य हिमालय में है, अवस्थित है। महान हिमालय को ही हिमाद्री पर्वत श्रेणी कहा जाता है। तो बस एक फैक्ट याद रखना है कि पीर पंजाल और हिमाद्री पर्वत श्रेणी के बीच में कश्मीर घाटी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यमुना नदी की निम्नलिखित सहायक नदियों पर विचार कीजिए और उन्हें पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम में व्यवस्थित करना है। तो पश्चिम से पूर्व की ओर अगर आप देखेंगे यमुना नदी, यमुनोत्री ग्लेशियर से जो निकलती है, तो सबसे पहले आपको चंबल नदी मिलेगा, फिर सिंध नदी मिलेगा। सिंध वो वाला सिंध तो एक है ही कश्मीर में है, एक यहाँ पर भी सिंध नदी मिलेगा, फिर फिर उसके बाद बेतवा नदी मिलेगा, फिर केन मिलेगा। तो पहले बेतवा फिर केन मिलता है, इसलिए विकल्प ए इसका सही आंसर है। वही बात यहाँ पर व्याख्या में लिखा हुआ है, मैं पढ़ देता हूँ। यमुना यमुना नदी की सहायक नदियाँ पश्चिम से पूर्व की ओर क्रम में इस प्रकार है, पहले चंबल, फिर सिंध, फिर बेतवा, फिर केन। चंबल नदी मध्य प्रदेश के महू के निकट से निकलती है। यह नदी राजस्थान के सवाई माधोपुर और धौलपुर से होती हुई अंत में यमुना नदी में मिल जाती है। अच्छा, एक क्वेश्चन और है, कोलकाता बंदरगाह से अगरतला के लिए पहली बार मालवाहक जहाज जुलाई 2020 में बांग्लादेश के निम्नलिखित में से किस बंदरगाह से होकर भेजा गया? तो चट्टोग्राम यानी चिटगांव से भेजा गया। ये करेंट से संबंधित था, ठीक है। तो ये तो क्वेश्चन समाप्त हो गया। थोड़ा सा एक बार और उन्नीस वाला जो जहां पर मुझे भी याद नहीं आ रहा था ना, उसको एक बार फिर से मैं बोल देता हूं ताकि याद रहेगा अच्छे से, लूनी नदी वाला बात, क्योंकि वो महत्वपूर्ण है, बार बार पूछ लेता है। अच्छा, इम्फाल वाला तो याद रहेगा ना आपको, सरोवर, सरोवरीय मैदान, इम्फाल की बेसिन और कश्मीर घाटी, ये दोनों है सरोवरीय मैदान का उदाहरण है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो लूनी नदी वाला था वो देखिए फैक्ट यहाँ देख लेते हैं, क्या क्या था लूनी नदी वाला। लूनी नदी कहाँ से निकलती है? तो अरावली पर्वत श्रृंखला से निकलती है। अरावली पर्वत श्रृंखला में ही एक नागा पहाड़ी है। अब ये नागा पहाड़ी नागालैंड से कंफ्यूजन नहीं होना है, नागा पहाड़ी है वहीं से निकल जाती है अरावली नदी, ठीक है।
प्रारंभ में इसे सागरमती कहते हैं, किसको? लूनी नदी को। लेकिन जैसे ही ये पुष्कर झील के पास पहुंचती है तो यहीं पर ही एक सहायक नदी सरस्वती नदी मिल जाती है, और सागरमती में जैसे ही सरस्वती नदी मिलती है तो इसको लूनी के नाम से हम जानते हैं। और 100 किलोमीटर, देखिए मैं मीटर में कंफ्यूजन हो रहा था, <clears throat> तो 100 किलोमीटर तक, शुरू के 100 किलोमीटर तक मीठा जल पाया जाता है। उसके बाद फिर ये बाड़, बाड़मेर का जैसे ही बलतोरा जगह पर पहुंचता है तो ये जल इसका मीठा से लवण हो जाता है, यानी कि खारा हो जाता है। और ये फिर बाद में कच्छ के, कच्छ के रन में जाकर के विलीन हो जाता है और खारेपन के कारण ही इसका नाम लूनी पड़ा है, जिसको राजस्थानी भाषा में लूनी कहते हैं। और इसका जो संस्कृत में लवणावती शब्द से निकला है लूनी, यानी साल्ट रिवर से, ठीक है। तो वीडियो समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा सुझाव आपने ज़रूर दीजिएगा, और धैर्यता के लिए 2020 तक साथ देने के लिए आपको धन्यवाद, धन्यवाद दिल से। वीडियो अच्छा लगा तो मैं क्या कहूँगा आपको पता ही है, और क्या करना है आपको पता ही है। बस मैं अपनी बात बता देता हूँ, 1000 सब्सक्राइबर मुझे पुराने हैं, इसमें जितनी मदद हो सकता है कीजिए। अपना काम नुकसान करके नहीं करना है, बस मदद के नाम पे कर दीजिए जैसे भी हो सकता है। Thank you. किस किस पर और वीडियो बनाने चाहिए आप ज़रूर बताइएगा मुझे।